हाँ, तो प्रीवियस क्लास में हमने इंजन के बारे में समझा था, ठीक है। फोर स्ट्रोक और टू स्ट्रोक इंजन के बारे में हमने अच्छी तरीके से जान लिया था, ठीक है। और डीजल इंजन, पेट्रोल इंजन में क्या डिफरेंस है, कौन ज़्यादा पावरफुल है, टू स्ट्रोक पावरफुल है या फोर स्ट्रोक पावरफुल है, टू स्ट्रोक ज़्यादा फ्यूल कंजप्शन करता है या फोर स्ट्रोक इंजन ज़्यादा फ्यूल कंजप्शन करता है, सब कुछ ही हमने प्रीवियस क्लास में देखा था, ठीक है। और सारी चीज़ों को आपको लिख के भी दी गई थी ताकि चीज़ें आपको अच्छी से अच्छी तरीके से समझ में आए, ठीक है। चाहे आप न्यू स्टूडेंट हो चाहे ओल्ड हो। ग्रिप तो अभी तक हो ही गई होगी टोन की, जो मैं यहाँ पे बोलता हूँ टोन की ग्रिप भी आ गई होगी आप, आप लोगों के पास। और कुछ अगर समझ में नहीं, नहीं भी आता होगा तो वो आप लास्ट में पूछ ही लेते हैं। उसके बावजूद भी आपको कुछ ना कुछ पीडीएफ में हैंड रिटन नोट्स मिल जाता है, हिंदी इंग्लिश करके दोनों में ही लिख दी जाती है ताकि आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में आ जाए चीज़ों को, ठीक है। तो इसके बारे में भी हमने जाना था। ये पिस्टन्स, ढेर सारी पिस्टन्स लगी हुई है क्रैंकशाफ्ट के ऊपर ताकि जितनी भी पावर रिक्वायरमेंट होंगी उस हिसाब से पावर उसको मिल सके, ठीक है। बाद फिर यहाँ पर पावर हमारा बनता है, इंजन में पावर बनता है और फिर वो ट्रांसमिट होता है, ठीक है। फ्लाईव्हील, फ्लाईव्हील के ज़रिए जब वहाँ पर क्लच इंगेज होता है, ठीक है, कल हमने देखा था कि यहाँ पर जैसे कि क्लच इंगेज हो रहा है फ्लाईव्हील के साथ, उसके बाद उसका ट्रांसमिशन होता है, उसके बाद गियरिंग अरेंजमेंट होता है स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए, ताकि उसके अनुसार से हम इंजन का टॉर्क को कम बेसी कर सकें, क्योंकि ज़्यादा जब ऊंचाई रहता है तो वहाँ पर चढ़ने के लिए हमें टॉर्क की ज़रूरत पड़ती है, फोर्स की ज़रूरत पड़ती है, ना कि हमें स्पीड की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो जहाँ हमें स्पीड की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर स्पीड को बढ़ाएंगे, और जहाँ पर स्पीड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जहाँ पर हमें, हमें फोर्स लगाना पड़ता है, ठीक है, तो वहाँ पर हम गियर, गियरिंग के ज़रिए अपना स्पीड को कम ज़्यादा करके उस हिसाब से अपना काम को चलाएंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर <clears throat> यहाँ पे आपको इंग्लिश में करके दी गई थी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट साउथ के हैं, ठीक है, तो उन्हें समझने में दिक्कत होती है, इसलिए इंग्लिश में यहाँ पे लिखा गया है क्या जो ही अरेंजमेंट सारा था पावर ट्रांसमिशन का, और सिमिलरली इसे हिंदी में अनुवाद करके भी दिया गया था, ठीक है। टर्बो चार्जर क्या होता है, सुपर चार्जर क्या होता है, हमने इसके बारे में जाना था प्रीवियस क्लास में कि कुछ, कुछ DUMPERS वैसे होते हैं जो हवा बनाते हैं पहले, ठीक है। डीजल इंजन फर्स्ट स्ट्रोक में एयर लेती है, ठीक है, एयर लेके अपना काम वो करती है, सक्शन स्ट्रोक में एयर लेती है, उसके बाद फिर उस एयर को कंप्रेस करती है। कम, जब कंप्रेशन के दौरान बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है, जो एयर हमारा कंप्रेस्ड हुआ होता है, जब उसमें बहुत ज़्यादा हीट हो, हीट हो जाता है तो उसमें क्या होता है, फ्यूल को इंजेक्ट कर दिया जाता है। यहाँ पर इंजेक्टर है, ठीक है। उसके बाद इंजेक्ट होने के बाद हमारा एक्सपेंशन का स्ट्रोक होता है, उसके बाद एक्सपेंशन जो हमारा होता है उससे जो प्रोड्यूस्ड गैसेस होती हैं, ठीक है, एग्जॉस्ट गैसेस जो होती हैं वो एग्जॉस्ट वाल्व के थ्रू निकल जाता है, ठीक है। तो चारों स्ट्रोक हमारा पूरा होता है, सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन और एग्जॉशन, ठीक है। तो इसके बारे में हमने जाना था टर्बोचार्जर के बारे में। उसके बाद फिर हमने डिफरेंशियल्स के बारे में देख लिया था, डंपर का जो डिफरेंशियल सिस्टम है, ठीक है। फ्रंट रियर एंड ड्राइव भी देखा था, front front wheel drive, rear wheel drive, दोनों दोनों का ही फंक्शन हमने अच्छी तरीके से समझ लिया था, ठीक है। ठीक है, डिफरेंशियल कर्व के समय बहुत ज़्यादा काम आता है, तो वो भी कंडीशन हमने देखा था। और डिफरेंशियल का डायग्राम भी दिखाया गया था कि ये, ये जो मोटा जैसा जो बना हुआ है, ठीक है, जो व्हील रियर एक्सल में जो होता है इसे हम डिफरेंशियल कहते हैं, ठीक है। अच्छी तरीके से पिछली क्लास में डिस्कस हुआ था, ठीक है। तो डिफरेंशियल के बारे में हमने सब कुछ ही जान लिया था, सिर्फ अब हम डंपर के बॉडी पार्ट्स के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। जो बॉडी पार्ट्स क्या क्या उसमें बॉडी बॉडी पार्ट्स लगे होते हैं उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। और उसके बाद इसके ऊपर जो भी क्वेश्चंस हैं DUMPERS को आज डंपर को आज हम ख़त्म ख़त्म करेंगे। और उसके बाद फिर आज हम सोवल सोवल भी पढ़ना आज हमें, क्योंकि हमारा सेकंड LECTURE है और हम फर्स्ट LECTURE में टायर माउंटेड के बारे में पढ़ते हैं, उसके पूरे इंजन के बारे में, और सेकंड LECTURE में हम क्रोलर माउंटेड के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो पार्टिसिपेंट्स भी हमारे ट्वेंटी थ्री हैं लगभग, ठीक है। ठीक है, तो हम क्लास को अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ठीक है, तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे डायग्राम में डंपर है और डंपर का यहाँ पर लेवलिंग डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है। तो रियर व्हील हो गया ये, पीछे वाली व्हील, रियर मतलब पीछे पीछे होता है, और फ्रंट हो गया, आगे की व्हील है ये। ये सारे व्हील्स जो होते हैं वो ट्यूबलेस टायर के होते हैं, ठीक है, ट्यूबलेस टायर होते हैं, ट्यूबलेस होता है, ट्यूब नहीं होता है इनमें, ठीक है, सिर्फ टायर होता है, ठीक है। टी यू बी ई है, ठीक है, ट्यूबलेस। तो ट्यूबलेस टायर हो गए सारे। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा है, इसे हम डाला डाला बोल देते हैं इसे नॉर्मल लैंग्वेज में, इसे बॉडी बोलते हैं, ठीक है, सिंपली बॉडी भी बोलते हैं इसे, ठीक है। ठीक है, तो ये हमारा बॉडी हो गया, डंपर का बॉडी हो गया जी। और इसे हम कैनोपी बोलते हैं, यहाँ जो कैप गार्ड लिखा हुआ है इसे कैनोपी बोलते हैं, C A N O P Y, canopy, ठीक है, कैनोपी बोलते हैं। कैनोपी का काम क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे ऑपरेटर का सीट होता है, ठीक है, तो ये हमारा कैनोपी होता है, ठीक है। कैनोपी क्या करता है, ये जो हमारा ऑपरेटर का जो सीट है यहाँ पे, ठीक है, ऑपरेटर जो यहाँ हमारा बैठता है, तो जब लोडिंग होती है, बड़े बड़े बोल्डर्स वगैरह लोड होते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो वो वो बोल्डर आके यहाँ हिट ना कर दे ऑपरेटर को, इसलिए यहाँ पर कैनोपी लगाया जाता है टू प्रोटेक्ट दी ऑपरेटर, ठीक है, ऑपरेटर को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे कैनोपी लगाया जाता है, ठीक है। <clears throat> रोबस्ट होती है ये, ठीक है, ये सारे ही रोबस्ट होते हैं, पूरे हार्ड होते हैं। <clears throat> ठीक है, तो कैनोपी का मतलब हम समझ गए, कैनोपी एक सेफ्टी, सेफ्टी डिवाइस हो गया, ठीक है, जो कि ऑपरेटर को बचाता है चोट से। ठीक है, नेक्स्ट हमारा ये आता है इंजन आता है। ये हमारा इंजन यहाँ पर फोर स्ट्रोक डीजल इंजन का यूज़ होता है यहाँ पे, ठीक है। फोर स्ट्रोक डीजल इंजन पिछले क्लास में हमने अच्छी तरीके से देखा, यहाँ फोर स्ट्रोक डीजल इंजन का यूज़ होता है, ये हमारा इंजन है। और लास्टली यहाँ पे दिखाया गया हॉइस्ट रैम, ठीक है, हॉइस्ट रैम। तो डंपर का डाला क्या होता है, उठता है जब वो, ठीक है, तो उसे हम हॉइस्ट रैम बोलते हैं, सस्पेंशन अरेंजमेंट ऑफ डंपर भी बोला जाता है इसे, ठीक है। वो अपना रैम को उठा के डंप कर देता है, ठीक है। ये जो, ये जो हमारा डाला जो ऐसा है, ये, ये उठ, उठ जाएगा जब, तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है, और मटेरियल जो भी होगी यहाँ से डंप कर जाएगी, ठीक है। ये रैम ऐसा करके खुलेगा। ये लेवल डायग्राम में दिख नहीं रहा, नेक्स्ट डायग्राम में हम देखते हैं इसे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से दिखाई जा रही है। यहाँ पे ये जो हाइड्रोलिक रैम का बात कर रहे थे वो ये, ये हाइड्रोलिक रैम है, ठीक है, रैम था, हाइड्रोलिक रैम है ये, ठीक है, हाइड्रोलिक रैम। ये क्या करता है, इसमें हाइड्रोलिक का प्रेशर रहता है प्लस एयर का प्रेशर रहता है, ठीक है, दोनों ही प्रेशर रहता है। इसमें कौन कौन सा प्रेशर है, इसमें एक हाइड्रोलिक का प्रेशर हो गया प्लस एयर का प्रेशर रहता है। एयर का प्रेशर रहता है in the form of nitrogen gas, ठीक है, नाइट्रोजन गैस से रहती है इसमें, और हाइड्रोलिक प्रेशर रहता है, ठीक है। तो हाइड्रोलिक के बारे में आज सब कुछ ही हम जानेंगे क्रॉलर में। इसमें मोटर भी रहता है जो कि मोटर हाइड्रोलिक प्रेशर को क्रिएट करता है, तभी जाके ये हाइड्रोलिक के ज़रिए सारा ही जो मटेरियल है, इतना भारी जो मटेरियल होता है इसमें, ये लगभग 18 मीटर क्यूब का कैपेसिटी का इसका बॉडी है, ठीक है, ये टोटली 18 मीटर क्यूब कैपेसिटी का, इतना कैपेसिटी का बॉडी को ये आराम से उठा पाता है hydraulic ram with the pressure of hydraulic and air, ठीक है। एयर का प्रेशर हम आता, एयर का प्रेशर जो हमारा आता है वो आता है नाइट्रोजन गैस से, और हाइड्रोलिक ऑयल इसमें भरी हुई होती है, तो दोनों ही प्रेशर से ये हाइड्रोलिक रैम उठता है, ठीक है। और जब इसका स्विच हम बंद कर देंगे, कैबिन में स्विच रहता है, कैबिन इसका स्विच को जब बंद कर देते हैं तो मोटर बंद हो जाता है, motor, motor means pump, pump जो होता है अटैच मोटर से वो, वो फिर बंद हो जाता है और प्रेशर इसमें धीरे धीरे रिड्यूस कर जाता है, तब ये डाला फिर से बैठ जाता है, ठीक है। तो ये सारे फंक्शन हम देखते हैं अभी। तो लगभग सारे ही पार्ट्स को हमने देख लिया। ये हमारा डिफरेंशियल है, कल हमने बताया था, ठीक है, ये हमारा डिफरेंशियल अरेंजमेंट है। और ये, ये हमारा चेचिस है। एक्स्ट्रा एक चीज़ और यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, एक्स्ट्रा एक चीज़ और दिख रहा होगा, ये, ये वाली दिख रही है, ठीक है। तो मन में क्वेश्चन होगा कि सर ये यहाँ पर अगर हाइड्रोलिक रैम दे ही दिए हैं, ठीक है, हाइड्रोलिक रैम दे ही दिए हैं इस जो डंपर का बॉडी को उठाने के लिए, तो एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा इसे किस लिए लगाया गया है, ठीक है।
तो <clears throat> ये हमारा फैक्टर ऑफ सेफ्टी को एनहेंस करता है, ठीक है। जब भी मैकेनिक, मैकेनिक होता है जो काम करने के लिए आता है यहाँ पे, तो वो हमेशा इस डिवाइस को लगा के रखेगा, ठीक है। इस डिवाइस को हमेशा लॉक करके रखेगा, ठीक है, लॉक कर देता है वहाँ, वहाँ पे, क्योंकि हाइड्रोलिक हो सकता है कि हमारा फेल हो, लेकिन ये, ये हमारी मैकेनिकल डिवाइस है, ये फेल, ये फेल नहीं होती है, ठीक है। तो ये जब बनने आता है, वर्कशॉप में आता है, तब हम इसका यूज़ करते हैं, उस समय हमारा बॉडी में लोड भी नहीं होता है, ठीक है। जब हम, जब हमारे गाड़ी जो व्हीकल है, जो हमारी डंपर है, जब वर्कशॉप में आती है, जब ख़राब हो जाती है, जब यहाँ कुछ काम होता है मैकेनिक्स, तो डाला उठा के काम जब नीचे करता है तो इस लॉक को लगा देता है, ठीक है। ये जो हमारी लॉक है इसको लगा देता है, तो इससे सेफ्टी होती है। प्लस ये जो हमारा हाइड्रोलिक भी उठा हुआ रहता है, लेकिन ये लॉक भी हम सेफ्टी के लिए लगाते हैं, तो डुअल सेफ्टी फीचर यूज़ हम करते हैं यहाँ, ठीक है। तो सारी चीज़ हम समझ गए। और कैनोपी यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है। कैनोपी ये यहाँ रहेगा, ऐसे करके रहेगा कैनोपी। ये थोड़ा, ये थोड़ा पिक्चर से उठ गया ऊपर, इसलिए दिख नहीं रहा। कैनोपी ऐसे करके ये सेफ गार्ड करके रखेगा, ठीक है। तो अंदर, तो अंदर में यहाँ पे इंजन हो गई, ठीक है। इंजन से फिर यहाँ से हमारा निकलेगा ड्राइव रॉड, रॉड हमारा निकलेगा जो कि जाएगा पीछे में जाएगा, जो कि डिफरेंशियल से कनेक्टेड रहेगा। और ये हमारा टायर रहेगा। इंजन से पावर कहाँ जाएगा, डिफरेंशियल्स के पास जाएगा, और हमारा जो डंपर होगा वो मूव करेगा, ठीक है। तो डिफरेंशियल यहाँ भी रहता है इसका, और डिफरेंशियल तो ऐसे नॉर्मल केस का जो डंपर रहता है उसमें पीछे रहता है, लेकिन ये जो हमारा जो माइंस में यूज़ होता है वो यहाँ मिडिल में दिया हुआ है, ठीक है, ताकि ये सारा ही टायर को पावर सप्लाई कर सके, ठीक है, ताकि पीछे का टायर अगर फंसे तो आगे वाला टायर खींच ले। इसके बारे में हमने अच्छी तरीके से कल समझा डिफरेंशियल के बारे में, ठीक है। तो इसका अच्छा खासा कंसेप्ट होगा, और जिसके जिसकी भी छुट्टी है उसको वीडियो प्रोवाइड की जाएगी एज अर्ली एज पॉसिबल, ठीक है। तो डंपर के बारे में सारा ही कुछ डिस्कस हुआ था फर्स्ट क्लास में भी, आज भी हमने थोड़ा बहुत इसके बारे में देख लिया है, ठीक है। ये, ये हमारी हेवी डंपर है, ठीक है, इसे हॉल पैक भी बोलते हैं हम, ठीक है, इसे हॉल पैक भी बोलते हैं। सारे ही फीचर इसमें भी सेम है, ठीक है, सब कुछ इस सेम है। ये हमारा कैनोपी अच्छा से दिख रहा है आपको यहाँ पे, ठीक है, ये सेफ गार्ड कर रहा है। ये हमारा ऑपरेटर का सीट है, ठीक है, ये कैनोपी है, ये बॉडी है हमारा, ट्यूबलेस टायर्स हैं, ठीक है। हाँ, तो आज हम क्वेश्चंस देख लेंगे, ठीक है, ऑल पॉसिबल क्वेश्चंस देख लेते हैं हम आज। डीजीएमएस सर्कुलर से, सीएमआर से जो भी क्वेश्चंस बनेंगे, मशीनरी है तो सीएमआर से क्वेश्चन कम ही कम ही बनते हैं, लेकिन जितने भी ऑल पॉसिबल क्वेश्चन होंगे स्टेचुटरी के सारे ही चीज़ हम देख लेंगे इसमें, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि maximum speed of dumper on haul road of dump yard, ठीक है। तो हॉल रोड दो जगह होते हैं, कहाँ कहाँ, एक हमारा माइंस में होता है हॉल रोड, ठीक है, नेक्स्ट हमारा होता है डंप यार्ड में भी होता है। दोनों के फीचर कुछ अलग अलग हैं, ठीक है। जो हमारा माइंस में यूज़ होता है और जो हमारा डंप, डंप यार्ड में यूज़ होता है, दोनों के फीचर अलग है। उसमें फीचर अलग में ये है कि जो यहाँ माइंस में यूज़ होता है इसका ग्रेडियंट हमारा होता है वन इन सिक्सटीन, ठीक है, और जो यहाँ पर होता है उसका होता है वन इन ट्वेंटी, ठीक है। इसके बारे में हमने वर्किंग, वर्किंग में भी देखा था, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ पर जो डंपर की स्पीड होती है वो, वो होती है नॉट मोर देन, जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो होती है थर्टी किलोमीटर पर आवर। यहाँ पर जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो होती है फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक डिफरेंस है, वो आप जान ले अच्छी तरीके से कि माइंस में जो हॉल रोड यूज़ होता है उसका ग्रेडियंट वन इन सिक्सटीन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। डंप यार्ड में जो हॉल रोड यूज़ होता है उसका ग्रेडियंट वन इन ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। डंपर की स्पीड जो हमारा माइंस का हॉल रोड रहता है उसमें मैक्सिमम स्पीड है थर्टी किलोमीटर पर आवर, और जो हमारा हॉल रोड डंप यार्ड में यूज़ होता है वहाँ की, वहाँ पे डंपर की मैक्सिमम स्पीड है फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये हमारे डीजीए में सर्कुलर है, ठीक है, सीएमआर में इसका कोई जिक्र नहीं है, ठीक है। तो इसके बारे में आपने अच्छी तरीके से देख लिया कि फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर इसका आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि after whose permission other vehicles other than H E M M can be used on haul road. H E M M का फुल फॉर्म हो गया आपका हेवी अर्थ मूविंग मशीनरी, ठीक है, एच ई एम एम। और किसके परमिशन के बाद हम हॉल रोड पर, जो हमारा हॉल रोड होगा उस पर हम एच ई एम एम के साथ साथ अदर लाइट व्हीकल्स भी यूज़ कर पाएँगे। जैसे कि हमारा जो other light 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 vehicles में क्या क्या आ गया, फेस पर जाने के लिए ओवरमैन माइनिंग सरदार को क्या ज़रूरत पड़ेगी, गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। जनरली हम लोग बोलेरो यूज़ हम लोग कर, कर लेते हैं, ठीक है। और ब्लास्टिंग वाले जो ग्रुप होते हैं वो कैंपर से जनरली लेकर आते हैं, क्योंकि बहुत सारे फावड़े होते हैं, ठीक है, कुदाल जिसे हम बोलते हैं, कुदाल होते हैं और ब्लास्टिंग एसेसरीज होती हैं, तो वो सारे क्या करते हैं, कैंपर जो पिकअप, पिकअप वैन टाइप से होता है उसमें वो लोग बैठ के सारे ही आते हैं और लेके आते हैं। तो उन सब लाइट, लाइट व्हीकल्स से भी कहाँ चलेंगे, हॉल रोड से ही हॉल रोड के जरिए ही जाएँगे माइंस का फेस पे, ठीक है। फेस पर फेस पर जाने के लिए यूज़ तो वो हॉल रोड का ही करेंगे। तो उन सब जो लाइट, लाइट व्हीकल्स होती है उनका इजाज़त कौन देता है, उनका, उनका परमिशन कौन देता है चलने के लिए, तो उसका परमिशन देता है मैनेजर देता है कि आप भी चल सकते हैं हॉल रोड पर, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ कह रहा था कि after whose permission other vehicles other than H E M M can be used on haul road, तो मैनेजर के परमिशन के बाद ही एच ई एम एम के साथ साथ दू, दूसरे भी लाइट व्हीकल्स जो हैं उसे भी चलने की इजाज़त दी जा सकती है, ठीक है। और यहाँ से एक क्वेश्चन होता है कि सिर्फ फोर व्हीकल्स ही चलते हैं, ठीक है, माइंस में टू व्हीकल्स, टू व्हीलर अगर आप लेके आप जाते हैं तो आपको बहुत डांट फटका फटकार मिलती है, ठीक है। कोई अगर देख लेता है टू व्हीलर्स आपको चलाते हुए वहाँ पे तो बहुत डांट फटकार आपको मिलेगा। और पेडेस्ट्रियन ऐसे चलते हैं क्योंकि जनरली जो व्हीकल्स होती है लाइट लाइट व्हीकल्स अवेलेबल नहीं होती है, ठीक है। तो पेडेस्ट्रियन जाते हैं, लेकिन टू व्हीलर को स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। ठीक है, तो मैनेजर के इजाज़त के बिना <clears throat> कोई भी व्हीकल, लाइट व्हीकल्स हम चला नहीं सकते हैं। ठीक है, तो मैनेजर अगर इजाज़त देता है तो ही हम लाइट व्हीकल्स यूज़ कर सकते हैं हॉल रोड के ऊपर। ठीक है, ये भी हमारा डीजीएमएस सर्कुलर है, रेफरेंस दी नहीं गई है, लेकिन ये डीजीएमएस सर्कुलर है। ठीक है, 2018 की लेटेस्ट सर्कुलर है ये। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन भी हमारा डील हो चुका है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वही वाला क्वेश्चन है जिसे हमने अभी जस्ट डिस्कस किया है। ठीक है, कि maximum maximum dumper speed should be restricted to. ठीक है, ये माइंस के लिए आप थोड़ा सा जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो थोड़ा सा ध्यान दें, ऑप्शंस के ऊपर भी ध्यान दें कि ऑप्शंस में क्या क्या है। ठीक है, यहाँ पर तो कुछ लिखा हुआ नहीं, नहीं गया कि, कि ये डंप यार्ड या फिर कहीं भी, तो maximum dumper speed should be restricted to, लेकिन कहीं भी यहाँ पर 15 का जिक्र नहीं है। ठीक है, कहीं भी 15 का जिक्र नहीं है, तो आप उस हिसाब से देख लें कि 30 किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, तो ये चीज़ अचीव कैसे होगी, तो नीचे लिखी गई है कि बाय ब्लॉकिंग भी हायर गियर और एनी अदर मीन्स। ठीक है, बाय अगर हम हायर गियर को ब्लॉक कर देते हैं तो भी हम अचीव कर सकते हैं, या फिर कोई अदर मीन्स है, ऑटोमेटिक मीन्स है, तो उसे भी हम अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन जो मैक्सिमम स्पीड रहेगा डंपर का वो 30 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं रहेगा। ठीक है, इन केस ऑफ माइंस। ठीक, एंड डंप यार्ड अगर रहेगा तो वहाँ 15 किलोमीटर से ज़्यादा नहीं रहेगा। ठीक है, फोर्थ, फोर्थ वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फोर्थ वाला क्वेश्चन ये भी आपका डीजीएमएस सर्कुलर है। ठीक है, यहाँ रेफरेंस क्यों नहीं दिया गया पता नहीं, बोला गया था रेफरेंस देने के लिए। ठीक है, ये भी डीजीएमएस सर्कुलर है आपका। ठीक है, the dump and parking brake should be tested by accelerating the engine to RPM of. ठीक है, dump brake and parking brake क्या होता है, ठीक है, तो सारे ये चीज़ आपको डिस्कस कर दी जाएंगी, डंप ब्रेक और पार्किंग ब्रेक क्या होता है। ये सब क्वेश्चन भी है, इसके माध्यम से डील की गई है। एक सेकंड रुकिएगा, which of the following is correct question इसमें बनाया गया, हाँ यहाँ पर आ गया, in what way service brake should be tested. ठीक है, ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 9 में है। ठीक है, तो ठीक है, in what way service, service brake should be tested. ठीक है, यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है ये आपको बताने के लिए आया है कि डंपर में कितने सारे ब्रेक होते हैं। तो डंपर में 5 ब्रेक्स होते हैं। ठीक है, 5 ब्रेक कौन कौन से ब्रेक हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल वो हमारे ब्रेक है सर्विस ब्रेक। ठीक है, सर्विस ब्रेक यहाँ लिखा हुआ है, सर्विस ब्रेक है। सेकंड कौन सा ब्रेक है? सेकंड है ब्रेक है हमारा पार्किंग ब्रेक। ठीक है, पार्किंग ब्रेक, पार्किंग ब्रेक है। थर्ड कौन सा ब्रेक है? थर्ड हमारा ब्रेक जो है वो है रिटार्डर ब्रेक। ठीक है, रिटार्डर ब्रेक।
ठीक है। और फोर्थ कौन सा है, वो है डंप ब्रेक है, ठीक है, dump, dump brake, D U M P dump, B R A K E brake, ठीक है, डंप ब्रेक। और लास्ट कौन सा है, वो आता है इमरज-, वो होता है इमरजेंसी ब्रेक, ठीक है। ये पाँच ब्रेक्स जनरली हमारे DUMPERS में होते हैं, ठीक है। फर्स्ट हो गया service brake, parking, uh, second parking brake, retarder brake, dump brake और लास्ट में होता है इमरजेंसी ब्रेक, ठीक है। ठीक है, तो <clears throat> हम जान लेते हैं यहाँ पर जो क्वेश्चन है सर्विस ब्रेक को टेस्ट किस तरह से किया जाता है, ठीक है। ठीक है, सर्विस ब्रेक को टेस्ट किस तरह से किया जाता है। तो सर्विस ब्रेक का जो टेस्ट करने का तरीका है वो है कि, अ, यहाँ पे लिखा हुआ है while at a speed of 30 kilometre per hour if brakes are applied, ठीक है। तो जो मैक्सिमम स्पीड हमारी थी 30 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। सर्विस, अ, सर्विस ब्रेक को हम चेक करेंगे मैक्सिमम स्पीड में, ठीक है। जो डंपर हमारी चलती है वो मैक्सिमम स्पीड थी 30 किलोमीटर पर आवर, तो 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से डंपर को चलाया जाएगा, ठीक है।
और जब उसे ब्रेक मारा जाएगा तब वह विद इन 21 मीटर की दूरी में रुक जाना चाहिए, ठीक है। जब इसे ब्रेक मारे, अ, मारा जाएगा तो क्या होगा, ये 21 मीटर की दूरी में रुक जाना चाहिए। सपोज करते हैं कि ये जो डिस्टेंस हमारा है ये हमारा 21 मीटर है, ठीक है। ये जो डिस्टेंस हमारा है वो 21 मीटर है, ठीक है। 21 मीटर का डिस्टेंस ये वाला है हमारा। तो 21 मीटर से अगर पीछे रुकता है, ठीक है, 20 मीटर में रुक जाए तो अच्छा है, 18 में रुक जाए तो अच्छा है, 17 में रुक जाए तो और अच्छा है, ठीक है। लेकिन 21 मीटर या 21 मीटर के बाद जाके अगर रुकता है तो सर्विस ब्रेक को ओके नहीं माना जाएगा, ठीक है, टेस्टिंग में फेल हुआ माना जाएगा। तो जो हमारा <clears throat> service brake का जो टेस्टिंग होगा तो वो हमारा जो ब्रेकिंग डिस्टेंस होना चाहिए वो 21 मीटर से कम होना चाहिए। 21 मीटर या उससे बाद अगर जाके वो अगर ब्रेक मारने के बाद रुकता है तो वो सर्विस ब्रेक वो ओके नहीं माना जाएगा, टेस्टिंग में फेल माना जाएगा, ठीक है। तो while at a speed of 30 kilometre per hour if a brakes are applied the vehicle must stop within 21 metre. 21 metre से पहले रुक जाना चाहिए। 21 मीटर में जाकर रुकता है या उसके बाद अगर जाकर रुकता है तो उस ब्रेक को, तो उस सर्विस ब्रेक को फेल माना जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट है हमारा पार्किंग ब्रेक, ठीक है। पार्किंग ब्रेक को किस तरह से टेस्ट किया जाता है। पार्किंग ब्रेक जो यहाँ पे लिखा हुआ है बी में है, ठीक है, बी में है कि पार्किंग ब्रेक को किस तरह से टेस्ट हम करेंगे। पार्किंग ब्रेक को टेस्ट करने का तरीका ये है कि रैंप में हम गए, ठीक है, रैंप ऐसा रैंप में गए जिसका कि इंक्लाइनेशन कितना हो, 15 डिग्री, ठीक है, 15 डिग्री इंक्लाइनेशन रहेगा, रैंप है ये, ठीक है। रैंप पे क्या करना है कि लोडेड डंपर को हम लेके जाएँगे, ठीक है, लोडेड डंपर को लेके जाएँगे और यहाँ पर इसे खड़ा कर देंगे बाय ब्रेक्स, ठीक है, ब्रेक मार के इसको खड़ा कर देंगे। ये लाइट लग रहा है, थोड़ा सा इसको डार्क करते हैं, ठीक है। ये डंपर जो है इसे ब्रेक मार के खड़ा कर देंगे वहाँ पे, ठीक है।
और 10 मिनट तक उसे रोक के रखेंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप पढ़ भी रहे होंगे कि loaded dumper must be kept stop, ठीक है, by play, by applying brakes at 15 degree ramp for at least 10 minute, ठीक है। लोडेड रहेगा ये जो, ये जो हमारा डंपर है वो हमारा लोडेड रहेगा, ठीक है, और इसे हम ब्रेक मार के रोक देंगे इस रैंप पर, 15 डिग्री के रैंप पर इसे हम रोक देंगे, ठीक है, इसे हम रोक देंगे और 10 मिनट तक रोक के रखेंगे। ये थोड़ी सी भी मूवमेंट इसमें नहीं होनी चाहिए। ये जो डंपर हमारा रैंप पर है इसमें किसी तरह का भी कोई भी मूवमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये जो हमारा रैंप है R A M P ramp, ये हमारा खड़ा रहेगा उसके ऊपर, और कोई भी मूवमेंट अगर नहीं होगा ब्रेक मारने के बाद, तब हमारा पार्किंग ब्रेक पास माना जाएगा, ठीक है, कि हमारा पार्किंग ब्रेक सही है, ओके, ठीक है। तो आपने सर्विस ब्रेक का भी देख लिया कि किस तरह से हम सर्विस ब्रेक को टेस्ट करते हैं, पार्किंग ब्रेक को भी देख लिया किस तरह से पार्किंग ब्रेक को टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो यही दोनों ब्रेक को टेस्ट किया जाता है। बाकी रिटार्डर ब्रेक, इमरजेंसी ब्रेक और डंप ब्रेक को टेस्ट करने का कोई भी प्रावधान डीजीएमएस सर्कुलर में नहीं है, ठीक है। तो यही दो ब्रेक्स हैं जिसको हम टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ये, ये था हमारा सर्विस ब्रेक, ये सही है आंसर सर्विस ब्रेक के रिगार्डिंग। ये वाला सही होता पार्किंग अगर लिखा रहता तो, ठीक है। तो ये वाला जो आंसर है 9 में कि in what way service brake should be tested, तो ऑप्शन ए इज़ करेक्ट, ठीक है। ऑप्शन बी हमारा सही कब रहता, जब पार्किंग ब्रेक के बारे में पूछा जाता, ठीक है। तो हमने यहाँ से ये दोनों ही देख लिया। और क्वेश्चन था कि सर फोर्टी, 40 किलोमीटर पर आवर का मैक्सिमम स्पीड पर लिखा, लिखा गया था जब हमने कब बात की, जब हम बात किए थे सर्कुलर का केस में, ठीक है, कि अगर सर्कुलर बोल रहा हूँ कर्व का केस में, जब हमारा हॉल रोड होता है और कर्वी होता है, ठीक है, कर्वी होता है, तो कर्वी का केस में क्या था कि हम अगर डंपर को 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चला रहे हैं, ठीक है, उससे ब्रेक अगर मार रहे हैं, ठीक है, और वो जितनी दूरी में जाकर रुकती है, ठीक है, 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से डंपर को चला रहे हैं और उसको हम ब्रेक मारे, मान लीजिए कि वो 20 मीटर की दूरी में जाकर रुक गई। यही एग्जाम्पल लिया था हमने पिछले, पिछले बार भी कि 20 मीटर इसका क्या हो गया, ब्रेकिंग डिस्टेंस। गाड़ी चल रहा है हमारा 40 किलोमीटर पर स्पीड से, 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रहा है हमारा डंपर, और उसे जब हमने ब्रेक मारा, मान लीजिए कि वो बीस किलो, अ, 20 मीटर में जाकर रुक गया, तो वो उसका क्या हुआ, ब्रेकिंग डिस्टेंस, ठीक है। 20 मीटर यहाँ क्या है, ब्रेकिंग डिस्टेंस। अगर, अगर गाड़ी जो चल रहा था 40 किलोमीटर पर आवर से, अ, जो हमारा डंपर चल रहा है, उसे हमने अगर ब्रेक मारा और वो जाकर रुक गया 15 मीटर पर, तो इस केस में हमारा ब्रेकिंग डिस्टेंस क्या हो गया, 15 मीटर, ठीक है। 15 मीटर हमारा क्या हो गया, ब्रेकिंग डिस्टेंस हो गया। तो बोलता है डीजीएमएस सर्कुलर कि जो ब्रेकिंग डिस्टेंस रहेगा कर्व में 3 टाइम्स द ब्रेकिंग डिस्टेंस, उसे अगर कर्व में दिख रहा है तब तो ये प्रावधान, अ, करने का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर नहीं दिखता है, इनकेस अगर, अ, 3 times of the braking distance curve में दिखना पॉसिबल नहीं है, तो उस समय हम क्या करते हैं, वहाँ पर डिवाइडर बनाते हैं, स्ट्रॉन्ग डिवाइडर बनाते हैं, और क्या करते हैं, two W plus three width रखते हैं each side of the divider का, ठीक है। इस साइड भी और इस साइड भी कितना विड्थ रखते हैं, टू डब्ल्यू प्लस थ्री। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा मैक्सिमम स्पीड ऑफ डंपर 40 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा, ठीक है। 40 किलोमीटर वहाँ इसलिए इसलिए रख दिया गया कि हम, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि 30 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर डंपर को ब्रेक मारेंगे तो वो कम दूरी में रुकेगा, और 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से अगर ब्रेक ब्रेक मारते हैं तो ज़्यादा दूर में जाकर रुकेगा। तो यहाँ डिस्टेंस को बढ़ाना था, सेफ्टी को बढ़ाना था, इसलिए 40 किलोमीटर यहाँ पर बोल दिया गया, ठीक है, कि 40 किलोमीटर का स्पीड से अगर रहेगा तो ये ये जो हमारा लेंथ रहेगा वो हमारा बढ़ जाएगा, ठीक है, तो सेफ्टी सेफ्टी ही बढ़ेगा हमारा, तो इसलिए वहाँ पर 40 लिखा गया था। ऐसा कोई यहाँ बात नहीं है कि 40 किलोमीटर वहाँ पर लिखा गया था तो यहाँ स्पीड आप बता रहे हैं 30 किलोमीटर। डीजीएमएस सर्कुलर में आपका है कि 30 किलोमीटर पर आवर से स्पीड एक्सीड नहीं करनी चाहिए आपका डंपर का जो है, ठीक है। आप डीजीएमएस सर्कुलर में जाके देख सकते हैं, इसीलिए सारी चीज़ों को रेफरेंसेस रेफरेंसेस के साथ आपको दी जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन भी हमने डिस्कस कर लिया, सारे ही ब्रेक्स के बारे में हमने हमने डिस्कस किया और आपके डाउट्स का भी क्लियर क्लियरेंस हो गया होगा। नेक्स्ट हम आ जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर डंप एंड पार्किंग ब्रेक का है, ठीक है, dump and parking brake brakes, ठीक है। जै, जैसा कि डंप ब्रेक का कोई भी तरीका डीजीएमएस सर्कुलर में दिया नहीं गया है, लेकिन इसका टेस्ट किस तरह से किया जाता है इसके बारे में कहीं भी प्रावधान कुछ है नहीं, लेकिन यहाँ पर दिया गया है कि the dump brake and parking brake should be tested by accelerating the engine to RPM off. जब हम पार्किंग ब्रेक को टेस्ट कर रहे होंगे या फिर डंप ब्रेक को टेस्ट कर रहे होंगे, ठीक है, डंप ब्रेक जनरली हमारा यूज़ होता है जब हम डंप डंप करते हैं उस समय यूज़ होता है, ठीक है। तो पार्किंग ब्रेक को जब हम लोग या फिर डंप ब्रेक को टेस्ट करने के लिए यूज़ कर रहे मतलब टेस्ट जब कर रहे होंगे तो उससे तो उस समय जो इंजन जो हमारा एक्सेलरेटेड रहेगा वो हमारा कितना रहेगा, ठीक है। तो आंसर हमारा दिया गया है बारह सौ आर पी एम रहेगा, ठीक है। जो इंजन का जो हमारा एक्सेलरेशन रहेगा वो बारह सौ आर पी एम रहेगा। तो इंजन एक्सेलरेट कर रहा है इसका मतलब हमारा मूव कर रहा गाड़ी, इसका कतई कतई मतलब नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि आपने अच्छी तरीके से पढ़ लिया है कि जो फ्लाईव्हील होता है वो मूव करते रहता है, ठीक है। और उसके बाद फिर क्या है कि हम क्लच इसके साथ अगर इंगेज हो जाता है तब हमारा पावर का जो पावर जो बन रहा है इंजन में उसका ट्रांसमिशन होगा, तभी हमारा इंजन मतलब कि जो व्हीकल होगा वो हमारा मूव करेगा, ठीक है। जब क्लच इंगेज रहेगा, ठीक है, क्लच जब इंगेज रहेगा तभी हमारा मूव करेगा, जब वो डिसइंगेज हो जाएगा तब मूव नहीं करेगा, ठीक है, जब डिसइंगेज हो जाएगा तब हमारा व्हीकल मूव नहीं करेगा, ठीक है। तो इंगेज और डिसइंगेज का कंसेप्ट हम देख चुके थे फर्स्ट LECTURE में, देख देख हम चुके थे कि पावर तो हमारा बन रहा है, ठीक है, पावर हमारा बन रहा है, लेकिन अगर वो क्लच के साथ इंगेज नहीं है तो व्हीकल मूव नहीं करेगा क्योंकि पावर का ट्रांसमिशन नहीं होगा, ठीक है। व्हीकल जब क्लच हमारा इंगेज हो जाएगा तब हमारा पावर का ट्रांसमिशन होगा, और जब डिसइंगेज हो जाएगा तो वो अपना फुल स्पीड से तो घूमेगा, ठीक है, that is accelerate तो करेगा, लेकिन व्हीकल हमारा मूव नहीं करेगा, ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पे है कि जब हम चेक कर रहे होंगे पार्किंग ब्रेक को या फिर डंप ब्रेक को, तो उस समय एक्सेलरेटेड जो हमारा एक्सेलरेशन रहेगा वो हमारा बारह बारह सौ आर पी एम रहेगा, ठीक है। जो हमारा मूवमेंट रहेगा मोटर का वो बारह सौ आर पी एम से मूव करता हुआ रहेगा, ठीक है। तो उस समय हम जबकि हम डंप और पार्किंग ब्रेक को चेक करते रहेंगे तो बारह सौ आर पी एम में हमारा जो एक्सेलरेशन रहेगा वो बारह सौ आर पी एम से मूव करता रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ हज़ार पर क्या है, ठीक है, हज़ार पे स्टार मार्किंग दी गई है और नीचे में आपको लिखा भी गया है।
ठीक है, रुकिए हाँ, तो हज़ार पर जो यहाँ पर है वो है कि टेस्टिंग ऑफ स्टीयरिंग, ठीक है। जब स्टीयरिंग का टेस्ट करेंगे, स्टीयरिंग का टेस्ट किस तरह से करते हैं, ठीक है। स्टीयरिंग का टेस्ट हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा डंपर है उसका जो स्टीयरिंग है इसको पूरा मोड़ देते हैं, ठीक है। जब इसे पूरा ही मोड़ देंगे, थोड़ा सा स्टीयरिंग जैसा बनाते हैं इसको, रुकिए, ये जो हमारा स्टीयरिंग है, ठीक है, ये हमारा स्टीयरिंग है, ठीक है। स्टीयरिंग को पूरा ही मूव हम कर दिए, तो जब हम पूरा ही स्टीयरिंग को मूव कर देते हैं तो हमारा कंडीशन कैसा हो जाता है टायर का, ये तो ये जो हमारा टायर होता है वो ऐसे करके मान लीजिए खड़ा है, ठीक है, ऐसे करके है, तो ये ये हमारा टायर ऐसा कुछ हो जाएगा, ठीक है। ये जो हमारा टायर है वो ऐसा हो जाता है, ठीक है, ये पूरा ही मूव कर जाता है। स्टीयरिंग को जब हम पूरा ही मूव कर दें ये टिल्ट टिल्ट हो जाता है, ठीक है। तो जितना ऑल पॉसिबल रहेगा हम स्टीयरिंग को मोड़ देंगे ताकि हमारा टायर लास्ट टिल्ट हो जाए, इस तरह का टिल्ट हो जाए, ठीक है। इस तरह का जब टिल्ट हो जाएगा उसके बाद एक्सेलरेशन हम कितना करेंगे, हज़ार आरपीएम से अपना इंजन को एक्सेलरेट कर देंगे। और उस समय जो एक्सेलरेशन रहेगा उस समय जो हमारे स्टीयरिंग पर कुछ भी इफेक्ट पड़ना नहीं चाहिए, जैसा हम मोड़ के रखे हैं वैसा ही रहे, ये थोड़ा सा भी मोड़ना नहीं चाहिए, इस साइड मोड़ना नहीं चाहिए कुछ भी, तो हमारा स्टीयरिंग का टेस्ट पास हो जाएगा, ठीक है। तो कितने पे चेक कैसे हम करते हैं, हज़ार आरपीएम पे करते हैं। ये भी हमारा डीजीएमएस सर्कुलर है, ठीक है, इसलिए इसको डिस्कस किया जा रहा है यहाँ पे। तो डीजीएमएस सर्कुलर में स्टीयरिंग टेस्ट के बारे में दिया गया है कि उसे हम थाउजेंड आरपीएम पर एक्सेलरेट करेंगे इंजन को, तब जाके स्टीयरिंग का टेस्ट होगा, ठीक है। तो उस समय अगर जो हमारा स्टीयरिंग थोड़ा सा भी मूव नहीं करता, जैसा हम टिल्ट करके रखें वैसा ही है, तो वो पास हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया स्टीयरिंग का टेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट हमारा किसका टेस्ट है फिर, रिटार्ड ब्रेक का। रिटार्ड ब्रेक का यूज़ कहाँ होता है, ठीक है। रिटार्ड ब्रेक का जो यूज़ होता है वो वो होता है हमारा डाउन हिल में जब हम आते हैं, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल लीजिए, ये हमारा हॉल रोड है, ठीक है, ये हमारा हॉल रोड है। तो ये जो हमारा हॉल रोड है, समझिए इसे, ये इस डायरेक्शन में अगर हम जाते हैं तो ये अप हिल हो गया, ठीक है, अप हिल, ठीक है, वो मतलब कि ऊपर की तरफ जा रहा है, ग्रेडियंट पे हम चढ़ते हुए जा रहे हैं, ठीक है, चढ़ रहे हैं। और इस डायरेक्शन में अगर हमारा हो जाता है ये, तो मतलब हो जाता है डाउन हिल, ठीक है, डाउन हिल, ठीक है, वर्ड को वर्ड को सिर्फ पकड़िएगा, ठीक है। तो अप हिल हो गया मतलब कि हम जब ऊपर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, और डाउन हिल हो गया जब हम ढाल में उतर रहे हैं नीचे, ठीक है, तो ऐसा कंडीशन है, ठीक है। तो रिटार्ड ब्रेक का यूज़ हम कब हम करते हैं, रिटार्ड ब्रेक का यूज़ हम करते हैं जब हम डाउन हिल आते हैं, ठीक है, जब हम नीचे की तरफ उतर रहे होते हैं, जब DUMPER हमारा होता है वो नीचे की तरफ आ रहा होता है, तब हम रिटार्ड ब्रेक को लेते हुए आते हैं, ठीक है। रिटार्ड ब्रेक का यूज़ हम करते हैं डाउन हिल के समय, जब हम ग्रेडियंट से नीचे उतर रहे होते हैं तब हम रिटार्ड ब्रेक का यूज़ करते हैं, ठीक है, जो कि डंपर में होती है, पाँच ब्रेक में से एक ब्रेक है हमारी रिटार्ड ब्रेक, ठीक है। तो रिटार्ड ब्रेक का बोल रहा है कि टेस्टिंग हम किस तरह से करेंगे, उसके बारे में तो कोई जिक्र नहीं है, लेकिन एक्सेलरेशन इसका है कि तेरह सौ आरपीएम पर हमारा इंजन उस समय एक्सेलरेटेड रहेगा, ठीक है। तो मैकेनिक्स लोग करते होंगे, जिस तरह भी इसका टेस्ट करने का तरीका होगा मैकेनिक लोग करते होंगे, लेकिन डीजीएमएस में जो आया है कि तेरह सौ आरपीएम पर उसका टेस्ट किया जाना चाहिए, ठीक है।
तो तेरह सौ आरपीएम पर रिटार्ड ब्रेक को चेक किया जाता है। और रिटार्ड ब्रेक हम समझ गए कि डाउन हिल का समय यूज़ हम करते हैं रिटार्ड ब्रेक को, ठीक है। इन सबसे तो क्वेश्चन कभी आया ही नहीं है, लेकिन डीजीएमएस सर्कुलर में था लिखा हुआ, डंपर का रिगार्डिंग था, इसलिए इंक्लूड कर दिया गया क्वेश्चन इसमें, ठीक है। हम्म। ये क्वेश्चन आया हुआ है, किस एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है, ये नहीं बताएँगे, लेकिन सिर्फ जान के रखिए ये एग्जाम का क्वेश्चन है, ठीक है। Which gas is used in the suspension system of dumper, ठीक है, which gas is used in the suspension system of dumper. तो ये गैस होता है हमारा नाइट्रोजन होता है। आपको इसके बारे में बता दिया गया था कि जो हमारा सस्पेंशन सिस्टम होता है, that is जो हाइड्रोलिक रैम होता है, ठीक है, उसमें क्या क्या रहता है, उसमें हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर रहता है, ठीक है, हाइड्रोलिक प्रेशर प्लस एयर का प्रेशर रहता है। तो एयर का प्रेशर जो होता है वो हमारा नाइट्रोजन प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। नाइट्रोजन का यूज़ किस लिए करते हैं, क्योंकि वो फ्लूइड जो रहता है, जो हमारा हाइड्रोलिक अंदर में जो रहता है हाइड्रोलिक रैम का, उसे प्रेशराइज्ड रखता है, ठीक है, उसे क्या करता है वो प्रेशराइज्ड रखता है। तो क्या होता है, जैसे ही हम डंपर में केबिन में स्विच होता है, ठीक है, वो स्विच को दबाते हैं तो ये वाला जो हमारा हाइड्रोलिक रैम होता है वो उठना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। वो ये, ये वाला जो हमारा जो हाइड्रोलिक रैम होता है टेलीस्कोपिक रहता है, ठीक है, टेलीस्कोपिक नेचर का, डेट is, ठीक है, ऐसा रहता है। तो ये निकलना शुरू हो जाता है इधर से, टेलीस्कोपिक नेचर का रहता है, तो यहाँ से रैम, रैम निकलना शुरू हो जाता है। तो जैसे ही हम लोग यहाँ का स्विच, स्विच ऑन करते हैं बटन का, तो क्या होता है कि इसमें रेसिप्रोकेटिंग पंप यूज़ होता है, ठीक है, रेसिप्रोकेटिंग पंप यूज़ होता है, that is आप मान के चलिए पंप का काम, काम क्या होता है, उसका काम होता है सक्शन करना, कहीं से सक करना, उसके बाद डिस्चार्ज कर देना, ठीक है। तो वो सक्शन और डिस्चार्जिंग के थ्रू क्या करता है, प्रेशर को बढ़ाता है। तो इसके अंदर में हाइड्रोलिक भरा हुआ रहता है, तो हाइड्रोलिक प्रेशर को वो इन्हेंस करता है, ठीक है। तो वो जब प्रेशर को इन्हेंस करता है तो ये, ये क्या होता है, टेलीस्कोपिक नेचर का जो ये हमारा हाइड्रोलिक रैम होता है वो उठना शुरू हो जाता है। जब ये उठता है तो क्या होता है, हमारा जो डंपर का जो डाला होता है वो उठना शुरू हो जाता है, ठीक है, डाला उठना शुरू हो जाता है, फिर वो मटेरियल को डंप कर देता है, और जैसे ही डंप हो जाता है ये स्विच ऑफ कर दिया जाता है। यहाँ पर पंप जो मोटर होता है जो पंप से कनेक्टेड है, तो फिर ये धीरे धीरे करके सेटल डाउन होकर बैठ जाता है, ठीक है। तो जल्दी काम हो, ठीक है, जल्दी काम हो, इसलिए क्या है कि नाइट्रोजन एयर, नाइट्रोजन को यूज़ किया जाता है ताकि एज अर्ली एज पॉसिबल ये हमारा काम कर सके और जल्द से जल्द हमारा डंप मटेरियल डंप हो जाए। उसके बाद हम एज अर्ली एज पॉसिबल फिर अपना अ, दूसरा मतलब ट्रिप का मटेरियल लेने के लिए हम साइट पे चले जाएँ, ठीक है। तो नाइट्रोजन गैस का यूज़ किया जाता है to keep the hydraulic fluid pressurised, ठीक है। फ्लूइड जो होता है उसको प्रेशराइज रख, रखने के लिए हम लोग नाइट्रोजन का यूज़ करते हैं, ठीक है।
ये क्वेश्चन आपका एफएमसी का आया हुआ क्वेश्चन है, लेकिन इसको इसलिए इसलिए डाला गया है क्योंकि जब कंपटीशन मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो हायर लेवल के क्वेश्चन भी लोअर लेवल में पूछे जाते हैं, ठीक है। ये आपने भी देखा होगा। और तो इसीलिए जो कि रिलायबल क्वेश्चन क्वेश्चंस है जो कि आ सकते हैं एग्जाम में, तो उन सब उन सब क्वेश्चंस को यहाँ पर इंक्लूड कर लिया जाता है, जो कि ये ये जो आप जान रहे हैं कि हमारा ओवरमैन और माइनिंग सरदार का तैयारी के लिए बेसिकली इस कोर्स को डिज़ाइन किया गया है। और नो डाउट ये आपका बेसिक है, लेवल वन है, ठीक है, लेवल वन है सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो तो इस तरह का क्वेश्चन आने की संभावनाएँ हैं आपके अपकमिंग एग्जाम में, ठीक है। अपकमिंग सब्सिडरी एग्जाम जो आपके होने वाले हैं उसमें इस तरह के एग्जाम, इस तरह के क्वेश्चन आने के फुल संभावना है। तो इसीलिए इस तरह का क्वेश्चन को आपको इंट्रोड्यूस करवाया गया है ताकि ये सब क्वेश्चन आपका ध्यान में रहे, ठीक है। तो सस्पेंशन सिस्टम ऑफ डंपर के बारे में हमने हमने समझ लिया कि उसमें दो प्रेशर होते हैं, hydraulic pressure plus air pressure. Air pressure generate होता है हमारा नाइट्रोजन प्रेशर से, ठीक है। नाइट्रोजन इसलिए हम लोग डाल के रखते हैं क्योंकि वो हाइड्रोलिक फ्लूइड को प्रेशराइज करके रखता है, ठीक है। तो जल्दी हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर बन जाता है और जो हमारा डाला है वो एज अर्ली पॉसिबल उठ जाता है, तो उसमें भी समय कम से कम लगता है, तो वो हमारा टाइम को टाइम को बचाता है ताकि हम जल्द से जल्द मटेरियल, दूसरा ट्रिप का मटेरियल लेने के लिए जल्द से जल्द जा सकें, ठीक है। तो इसके बारे में हमने समझ लिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। और ये भी हमारा डीजीएमएस सर्कुलर का ही था, ये जो नाइट्रोजन के बारे में जो प्रीवियस क्वेश्चन था वो भी हमारा डीजीएमएस सर्कुलर से ही है, ठीक है। ये भी हमारा डीजीएमएस सर्कुलर ही है। प्रॉक्सिमिटी वार्निंग वार्निंग डिवाइस को लगाया जाना चाहिए, ये हमारा सेफ्टी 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 डिवाइस होता है, ठीक है। इसे हम कहाँ पे लगाते हैं, इसे हम टिपर या डंपर में लगाते हैं, ठीक है। तो proximity warning device is used for, ठीक है। प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसे जानते हैं। ये प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस होता है कि हम टिपर या फिर डंपर में लगा देते हैं, ठीक है। उसके बाद जब हमारा डंपर चलता है रोड में तो अप्रोचिंग व्हीकल्स जो होती है, अप्रोचिंग व्हीकल्स मतलब जो आगे से आ रही है व्हीकल्स, ठीक है। तो वो एक ये यहाँ पर डंपर है, इस साइड से भी डंपर आ रहा है, तो अप्रोचिंग डंपर अगर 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 ऐसा फील होता है कि ये कॉलिजन करने वाला है, ठीक है, तो इस यहाँ पर क्या होता है कि बीप बीप करता है, ठीक है, सिग्नल सिग्नलिंग वगैरह इस डंपर को दे देता है। नेक्स्ट कोई अप्रोचिंग व्हीकल है फिर भी, या फिर फिर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन है, जैसे कि पैरापिट वॉल ही हो गया, ठीक है, पैरापिट वॉल ही हो गया, ऐसे करके कर्व है, ठीक है, कर्व है ऐसे करके, और यहाँ से डंपर पास हो रहा है, ठीक है, रात का समय है तो हो सकता है कि उसमें नींद ऊंद लग रहा होगा, तो वो इस डायरेक्शन में जाना शुरू कर दिया। तो उस समय भी क्या होता है, उसे वहाँ से सिग्नल मिलना शुरू हो जाता है कि आप ऑब्स्ट्रक्शन के करीब करीब वहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये ऑपरेटर को अलर्ट करता है, ठीक है, alerting the operator for any approaching vehicle या ऑब्स्ट्रक्शन, कोई भी व्हीकल आगे से आ रहा है, ठीक है, तब अलर्ट कर देगा, या फिर ऑब्स्ट्रक्शन है कहीं पे जाके ये धक्का मारने वाला है, तब भी वो सेफ डिस्टेंस में अलर्ट कर देगा, ठीक है, ताकि ऑपरेटर अपना ध्यान उधर से हटा के सेफ, अ, तरीके में वो सेफ डायरेक्शन की तरफ में वो चला जाए फिर, ठीक है। तो प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस के मतलब आप लोग, आप लोग समझ गए होंगे, वो अलर्ट करता है ऑपरेटर को फॉर अप्रोचिंग व्हीकल्स और स्लैश ऑब्स्ट्रक्शन, ठीक है। देखो, अ, पर्पस इसका सिंपली यही है कि कॉलिजन ना हो, ठीक है। ये हमारा सेफ्टी, सेफ्टी डिवाइस था जो कि DUMPERS या टीपर में लगाया जाता है। ये एनसीएल का क्वेश्चन भी है, आगे में आएगा। हम्म, नेक्स्ट है which of the following statement is correct for dumper, ठीक है। DUMPER के लिए कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ बोल रहा है कि body swings from its horizontal position around the fulcrum of nearly 70 degree, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर बोल रहा है कि ये जब हम डंप, डंप करने लगते हैं तो ये जो डाला होता है हमारा, ठीक है, ये जो हमारा डाला होता है ये 70 डिग्री तक उठता है, ठीक है। ये जो हमारा डाला होता है ये 70 डिग्री तक उठता है, ठीक है। ये दिख रहा होगा, एक सेकंड रुकिए, इसे रेड से ही दिखा देते हैं, ठीक है। ये 70 डिग्री तक हमारा एंगल, एंगल बनाता है फलक्रम से, ठीक है। ये सेवेंटी, 70 डिग्री तक हमारा उठता है और मटेरियल को क्या करता है, डंप करता है, ठीक है। यहाँ से इजेक्ट आउट कर देगा, मटेरियल जो इसमें भरा हुआ है वो इजेक्ट आउट कर देगा। तो body swings from its horizontal position, यहाँ पर था, हॉरिजॉन्टल से था, ठीक है। वो उठ के कहाँ तक गया, 70 डिग्री तक उठा, डाला जो हमारा है 70 डिग्री तक उठा ताकि, ताकि जो मटेरियल उसमें है उसे डंप कर सके, ठीक है। ऑप्शन बी में क्या पूरा, fitted with, fitted with tubeless tyre, ठीक है। तो ट्यूबलेस टायर से फिट किया जाता है, उसमें टायर नहीं होता, ठीक है, टायर होता है उसमें ट्यूब नहीं होता, ठीक है। सी में क्या है कि wheels of dumper have a differential system which permits the inner and outer wheels to run at different speeds while negotiating a curve, ठीक है। तो आपको डिफरेंशियल के बारे में पढ़ाया गया अच्छी तरीके से, ठीक है। लेकिन हमने जब आपको पढ़ाया था तो उस समय आपको हम पूरा अच्छा तरीके से क्लियर करके आपको बताया था कि जो डिफरेंशियल होता है वो हमारा लेफ्ट टायर और राइट टायर में होता है, ठीक है। लेफ्ट टायर और राइट टायर में, ताकि वो जब टर्न करे, ठीक है, ये अगर टर्न करता है कर्व में तो ये अगर लेफ्ट साइड है, ठीक है, और ये हमारा राइट साइड है, तो राइट साइड को ज़्यादा स्पीड देगा और लेफ्ट साइड को कम देगा, क्योंकि लेफ्ट साइड में उसको कम दूरी तय करना पड़ रहा है, ठीक है। लेकिन आपको बुक्स में जो लिखा हुआ मिलता है वो आपका सिंपली आ जाता है इनर और आउटर, ठीक है। तो इनर और आउटर को आप इस तरह से पहचानें कि जो लेफ्ट साइड है जहाँ पर कम दूरी तय करना पड़ रहा है, ठीक है, जहाँ पर कम दूरी तय करना पड़ रहा है उसको हम बोलते हैं इनर साइड, ठीक है, और जहाँ पर ज़्यादा दू-, अ, दूरी तय करना पड़ रहा है उसको हम लोग बोलते हैं आउटर साइड। तो यहाँ पर इनर और आउटर कौन है, यहाँ पर इनर आपका हो गया लेफ्ट साइड और आउटर हो गया राइट साइड, क्योंकि राउट, अ, राइट साइड में ज़्यादा दूरी तय करना पड़ेगा राइट साइड को, टायर को, ठीक है, राइट साइड का टायर को ज़्यादा, अ, ज़्यादा दूरी तय करना पड़ रहा तो उसको आउटर साइड बोलते हैं, ठीक है। अब ऑप्शन सी में पढ़िए, समझ में आएगा यहाँ पे कि बोल रहा है wheels of dumper have a differential system which permits the inner and outer wheels to run at a different speed. जो लेफ्ट साइड का जो व्हील है, जो राइट साइड का व्हील है, दोनों को अलग-अलग स्पीड पर रन करवाता है, ठीक है।
ताकि उसमें स्लिपेज ना हो, अच्छी तरीके से वो कर्व को टर्न कर सके, ठीक है। वाइल नेगोशिएटिंग ए कर्व, जब वो कर्व में मूव कर रहा होगा, ठीक है। तो ये वाली क्लियर होगी आपको डिफरेंशियल्स के रिगार्डिंग चीज़ें, ठीक है। इनर और आउटर का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा लेफ्ट और राइट से, ठीक है। तो, तो ऐसा नहीं कि ऑलवेज ही लेफ्ट होगा, ठीक है। जब राइट, जब कर्व रहेगा राइट साइड रहेगा तो इनर डिस्ट मतलब जो इनर कर्व मतलब कि इनर जो व्हील हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा राइट, और आउटर व्हील कौन सा हो जाएगा, लेफ्ट वाला, ठीक है। जिसको ज़्यादा डिस्टेंस तय करना पड़ेगा वो हमारा आउटर हो जाएगा, और जिसको कम डिस्टेंस तय करना पड़ेगा वो हमारा इनर हो जाएगा ड्यूरिंग नेगोशिएटिंग ए कर्व, जब वो कर्व में जा रहा होगा, ठीक है। तो इसके, इसके रिगार्डिंग सारे ही कंसेप्ट क्लियर हो गए, ठीक है। Which of the following statement is correct for dumper, तो इसमें सारे ही सारे ही ऑप्शंस जो थे वो सही थे, ठीक है, कि बॉडी स्विंग करता है सत्तर डिग्री डंप करने के लिए मटेरियल को, ठीक है, ट्यूबलेस टायर से फिट किया जाता है। नेक्स्ट है डिफरेंशियल सिस्टम से, डिफरेंशियल सिस्टम फिट होता है जो कि डिफरेंट स्पीड पर इनर और आउटर टायर को मूव करने का इजाज़त देता है जब वो कर्व के, कर्व में मूव कर रहा हो, ठीक है। हम्म। चलिए क्वेश्चन नंबर एट में आ जाते हैं। एट में क्या है, एट में हमारा which of the following is correct for truck dispatcher system, ठीक है, ट्रक डिस्पैचर सिस्टम के लिए क्या सही है, ठीक है। तो हम पढ़ते हैं यहाँ पर any dumper can report to any shovel which is idling, ठीक है। ट्रक डिस्पैचर सिस्टम का सिंपल सा मतलब समझ लीजिए क्या होता है कि आइडलिंग का, इसके इससे पहले आइडलिंग का मतलब समझना होगा, बहुत सारे स्टूडेंट फील्ड से नहीं है तो पता नहीं होगा, ठीक है। तो समझते हैं हम आइडलिंग का मतलब फर्स्ट। ये ये आप ये आप समझ लीजिए, ये हमारा क्या है, क्रॉलर माउंटेड है, ठीक है, सॉवेल है, तो क्रॉलर माउंटेड सॉवेल है ये हमारा, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर क्या है कि बहुत सारा डंपर खड़ा है, तीन चार, यहाँ पर क्राउडिंग बहुत ज़्यादा हो गया, भीड़ ज़्यादा हो गया यहाँ पर, ठीक है। और एक जगह है, ठीक है, एक जगह है वहाँ पर क्या है कि दूसरा सॉवेल है, ठीक है, इसके पास डंपर नहीं है। तो जब डंपर नहीं है का कंडीशन होता है उस समय होता है आइडलिंग, मतलब यहाँ पर मान लीजिए चार, चार डंपर अलॉट किए गए होंगे कि यहाँ पर इस सॉवेल को चार डंपर दिया जाए, इस सॉवेल के पास यहाँ छः है, चलिए छः, छः डंपर अलॉट किया गया इसके लिए, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर चार, चार डंपर अलॉट किया गया, लेकिन यहाँ पर चारों डंपर अभी तक नहीं पहुंचे हैं यहाँ, तो ये, ये मशीन खाली है, खाली है मतलब आइडल है, ठीक है, आइडल है, I D L E, ये टेक्निकल टर्म है, आइडल है, ठीक है। ये मशीन क्या है, ये मशीन के पास बहुत ज़्यादा क्राउड है, तो ये मशीन आइडल है, ये, ये मशीन के पास भीड़ इतना ज़्यादा है कि यहाँ पर ये वाला डंपर खड़ा है झूठ मूठ का, ये भी खड़ा है, ये भी खड़ा है, ये भी खड़ा है, ये भी खड़ा है, ठीक है, सारे ही खड़े हैं। तो अब क्या होगा कि जीपीएस लगा होता है, सारा ही डंपर जो है उसमें जीपीएस लगा हुआ था, ठीक है, कि कितना, कितना ट्रिप किया इसका रिकॉर्ड वगैरह रखने के लिए जीपीएस होता है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, ठीक है। तो जीपीएस होता है तो उससे तो उसके पास मैसेज जाता है वहाँ पे, उसका डंपर में मैसेज जाएगा, ठीक है? डंपर के पास मैसेज जाएगा कि आप इस नंबर वाले सॉवेल पे चले जाइए। इस इस सॉवेल का नंबर मान लीजिए चार नंबर है तो चार नंबर वाले सॉवेल के पास आप चले जाइए, ठीक है? इतना नंबर में ये, इत, इतना नंबर फेस में है, ठीक है? तो वो वहाँ पर वो ये वाला जो डंपर यहाँ पर जो खड़ा है, ठीक है? तो ये यहाँ से मूव करके यहाँ पर चला आएगा और लोड ले लेगा यहाँ से, ठीक है? तो यहाँ से जितना भी रिक्वायर्ड डंपर होगा, दो डंपर मान लीजिए यहाँ से मूव करके यहाँ आ गया। तो अब क्या हो गया कि ये जो मशीन खाली खाली बैठा हुआ था इसका यूज़ हो गया, ठीक है? तो मेन पर्पज़ यही है ट्रक डिस्पैचर सिस्टम का कि कोई भी मशीन हमारा आइडल ना रहे, ठीक है? कोई भी कहीं भी है तो उसको फिर मैसेज दिया जाता है और वो वहाँ से जाके लोड ले सकता है। अब आप पढ़िएगा ऑप्शन को समझ में आएगा, ठीक है? Any dumper can report to any shovel which is idling. कोई भी डंपर किसी भी सॉवेल को रिपोर्ट कर सकता है जो जो सॉवेल आइडल आइडल कर रहा है, ठीक है? ऑप्शन बी में क्या है? The operation is controlled by GPS, ठीक है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, इससे पता पता चल जाता है कि डंपर कहाँ पे है, ठीक है? डंपर के पास मैसेज गया, डंपर के पास मैसेज गया, फैक्स से गया या फिर मैसेज से गया, तो वो सिंपली बोल देगा कि हम तो अभी ये मतलब कि लोडिंग पोजीशन में खड़ा है, पता चल रहा है कि वो आ, मतलब कहीं दूसरा जगह ही खड़ा हो गया और वहाँ पर टाइम पास कर रहा है, ठीक है? तो उससे उसका क्या होता है कि पोजीशन का पता चल जाता है कि वो डंपर सही में माइंस में लोडिंग करवा रहा है या फिर यहीं झूठ मूठ ही कहीं पर खड़ा होकर टाइम पास कर रहा है, ठीक है? तो इससे ये भी हमारा पता पता हमारा चल जाता है। और फैक्स एंड वॉइस मैसेज के द्वारा उसे रिस्पेक्टिव डंपर और सॉवल को मैसेज दिया जाता है कि कहाँ कहाँ उसे जाना है, ठीक है? तो इसके रिगार्डिंग आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि ट्रक डिस्पैचर सिस्टम को हम यूटिलाइज अच्छी तरीके से कर सकते हैं कि कोई भी अगर सॉवल हमारा आइडलिंग है तो वहाँ उसे भेजा जा सकता है और वो डंपर को अच्छी तरीके से यूज़ में लाया जा सकता है, ठीक है? तो इससे हमारा क्या होगा कि प्रोडक्शन अच्छा से मेंटेन रहेगा, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर एट हमारा क्लियर होता है और नेक्स्ट हमारा देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है। नाइन को तो अच्छी तरीके से डिस्कस कर लिया था हमने, सर्विस ब्रेक का रिगार्डिंग, पार्किंग ब्रेक का रिगार्डिंग, ठीक है? क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन ये आपका regulation fifty nine sub regulation one से है, ठीक है? सी एम आर दो हज़ार सत्रह regulation fifty nine sub regulation fifty one, ठीक है? क्या कहता है ये? ये कहता है कि एक इफेक्टिव कॉन्ट्रीवेंस लगाया जाएगा, ठीक है, मशीन के पीछे। वहाँ कटिंग मशीन का जिक्र नहीं है, ठीक है, वहाँ कटिंग मशीन का जिक्र नहीं है, यहाँ एप्लीकेशन पर्पज से यूज़ किया गया क्वेश्चन को, इसलिए कटिंग मशीन लगा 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 दिया गया। वहाँ सिर्फ मशीन का बोला गया। वहाँ बोला गया कि कोई भी मशीन अगर काम करता है ग्रेडियंट वन इन फाइव से ज़्यादा, फाइव से ज़्यादा का मतलब क्या हो गया, one in four point one in four four point five हो गया, ठीक है, वन इन फोर हो गया, वन इन थ्री हो गया, ठीक है, इतना में one in one in five में भी ये वाला मतलब कि प्रावधान एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि बोल रहा है when gradient exceeds one in five, one in five से बढ़ जाएगा तब, ठीक है, one in one in five में भी प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है, वन इन फाइव से ज़्यादा हो गया तब, ठीक है, one in four point five हो गया, स्टीपर हो गया मतलब वन इन फोर हो गया, वन इन थ्री हो गया, ठीक है, वन इन सिक्स रहेगा तो कोई, कोई भी दिक्कत नहीं है, वन इन सेवन है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ, यहाँ बोल रहा है कि इफेक्टिव कॉन्ट्रीवेंस को लगाया जाएगा, ठीक है, जब स्टीपर सीम है, जैसे कि one in one in one in four, यहाँ पर कोई मशीन काम कर रहा है, ठीक है, क्रॉलर माउंटेड मशीन ही है, यहाँ पर काम कर रहा है, कटिंग वगैरह कुछ भी कर रहा है, तो वो पीछे ढुल ना जाए, ठीक है, वो पीछे ढुल ना जाए, इसके लिए कुछ कंट्रीवेंस लगाया जाएगा वहाँ पर, इफेक्टिव कंट्रीवेंस वहाँ पर लगाया जाएगा, ठीक है, मतलब कि उपाय, ठीक है, कंट्रीवेंस कुछ अच्छा उपाय सुधार करने के लिए कि वो पीछे तरीफ से वो है ना पीछे ढल ना जाए, इसका, इसका डायरेक्शन ये है, ये पीछे तरीके से, ये पीछे लुढ़क ना जाए, इसके लिए क्या है कि इफेक्टिव कॉन्ट्रीवेंस लगाया जाएगा, ठीक है। तो कब लगाया जाएगा, जब ग्रेडियंट हमारा वन इन फाइव से एक्सीड कर जाएगा, ग्रेडियंट वन इन फाइव से जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो इफेक्टिव कॉन्ट्रीवेंस लगाया जाएगा, किसका पीछे, मशीन का पीछे लगाया जाएगा, ठीक है। मशीन जनरली हम लोग एक्सकावेटर को ही बोलते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर मशीन लिखा हुआ है और जाहिर सा बात है डंपर भी एक मेरा मशीन है, मशीनरी का डिफिनेशन में तो डंपर भी आता है, लेकिन जो डंपर हमारा है वो वर्क करता है कितना में, वन इन सिक्सटीन में करता है, ठीक है। चलिए, तो और एल एच डी भी जो हमारा होता है वो लगभग कितना में करता है, वन इन सेवन में करता है, ठीक है, वन इन सेवन में करता है। और जो हमारा एल एच, जो हमारा एस डी एल है वो मैक्सिमम कितना में करता है, वन इन फोर में करता है, ठीक है। तो अंडरग्राउंड का हिसाब से भी अगर हम देखें तो इफेक्टिव कंट्रीवेंस हमारा लगाया जाएगा, अगर एस डी एल है तो एस डी एल के पीछे हम इफेक्टिव कंट्रीवेंस लगाएंगे, ठीक है, जब उसे हम काम करवा रहे हैं वन इन फाइव से ज़्यादा ग्रेडियंट पर, ठीक है। एल एच डी में लगाने की ज़रूरत है? नहीं है ज़रूरत। क्यों नहीं ज़रूरत है? क्योंकि वो one in one in four में काम ही नहीं कर सकता, वन इन फाइव से ज़्यादा ग्रेड मतलब कि वन इन सेवन में काम करता है, ठीक है, वो वन इन सिक्स में भी अच्छी तरीके से काम नहीं करता क्योंकि वो टायर माउंटेड होता है, ठीक है, वो ज़्यादा ग्रेडियंट को सस्टेन नहीं कर सकता है। और जो हमारा डंपर यूज़ होता है सरफेस में, ठीक है, वो हमारा यूज़ होता है वन इन सिक्सटीन में, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वो कितना में यूज़ होता है, वन इन टेन में रैंप पर, जो कि डीजीएमए सर्कुलर में साफ साफ लिखा गया कि रैंप सिर्फ यूज़ किया जाएगा क्रॉलर माउंटेड मशीन के लिए, ठीक है, टायर माउंटेड के लिए यूज़ नहीं है, साफ साफ लिखा गया ये कि the ramp should be used for crawler mounted machine not for tyre mounted machine, ठीक है। नाइन्टी, ये circular number nine seven six E का है, ठीक है, दो हज़ार अठारह का है। तो तो लेकिन हम लोग यूज़ हम लोग करते हैं, तो डंपर का यूज़ हम लोग मेनली कितना तक कर लेते हैं, वन इन टेन में करते हैं हम लोग, ठीक है। लेकिन एल एच डी का केस में वन इन सेवन है हाईएस्ट अंडरग्राउंड का केस में, और जो हमारा एच डी एल होता है वन इन फोर होता है हाईएस्ट, ठीक है। लेकिन S D L one in one in three में भी आराम से काम कर सकता है। तो उस तरह का मशीन जो भी है उसमें हम लोग ये कंट्रीवेंस लगाएंगे ताकि वो पीछे की तरफ ढुल ना जाए, ठीक है। पीछे की तरफ ढुल जाएगा तो एक्सीडेंट हो जाएगा, तो इसीलिए हम उसके उसे उसे बचाने के लिए ये वाला प्रोविजन आता है जो कि C M R fifty nine, जो कि C M R regulation fifty nine sub regulation one में साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। आप इसे चेकआउट कर सकते हैं जाके, ठीक। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन हमारा क्लियर होता है। और नेक्स्ट है हमारा the function of turbo charger in engine, ठीक है। ये भी जो हमारा क्वेश्चन है ये भी हमारा शायद एफ एम सी का ही क्वेश्चन है, दो हज़ार पंद्रह का है। तो टर्बो चार्जर के बारे में आप लोग को पढ़ाया जा चुका है, इसीलिए ये क्वेश्चन को डाल दिया गया, ठीक है, ताकि आप लोग को समझ में आ जाए।
हाँ, तो the function of turbocharger in engine, ठीक है, the function of turbocharger engine, turbocharger के बारे में अच्छी तरीके से जान लिए हम लोग, ठीक है, कि ये टर्बोचार्जर हमारा कोई भी पावर नहीं लेता है, कहाँ से, मशीन से पावर, मतलब इंजन से पावर नहीं लेता है, ठीक है। वो, वो क्या करता है, वेस्ट पावर जो कि एग्जॉस्ट, जो कि एग्जॉस्ट रूप से निकल के साइलेंसर पाइप के थ्रू निकल जाता, तो उसी, उसी एग्जॉस्ट गैस का यूज़ करता है और वो एयर को सप्लाई करता है इंजन में, ठीक है। तो टर्बोचार्जर हमारा, टर्बोचार्जर जो इंजन होता है वो हमारा पावर नहीं लेता है, कहाँ, टर्बोचार्जर जो हमारा कंसेप्ट है वो हमारा क्या होता है कि पावर इंजन से नहीं लेता है, ठीक है। और जो हमारा सुपर चार्जर होता है वो कहाँ से पावर लेता है, वो हमारा पावर लेता है इंजन से ही लेता है, ठीक है। वो अलग से एयर कंप्रेसर होता है, वो कंप्रेस्ड एयर को एक चेंबर में भरते जाता है, तो वो, वो जो एयर कंप्रेस्ड बनाता है वो कहाँ से पावर लेता है, वो इंजन से लेता है, ठीक है, वो इंजन से लेता है। अब पढ़िए क्वेश्चन को, क्वेश्चन बोल रहा है the function of turbocharger in engine is, turbocharger का फंक्शन क्या है, ऑप्शन ए है, ठीक है, ऑप्शन ए बोल रहा है supplying engine cylinder with compressed air, ठीक है, इंजन सिलेंडर को कंप्रेस्ड एयर सप्लाई करना, ठीक है। ये किसका किसका काम है, ये तो सुपर चार्जर का भी काम है और टर्बो चार्जर का काम है। सुपर चार्जर का भी काम है कि वो कंप्रेस्ड एयर को सप्लाई करेगा इंजन को, क्योंकि सक्शन, सक्शन स्ट्रोक में किसका यूज है, एयर का यूज है। डीजल, डीजल इंजन में सिर्फ एयर का यूज है, ठीक है, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन में सिर्फ एयर का यूज है, ठीक है, फर्स्ट स्ट्रोक में, that is suction stroke में। तो दोनों ही सप्लाई करता है, कौन कौन सप्लाई करता है, टर्बो चार्जर इंजन है वो भी, जो टर्बो चार्जर का कंसेप्ट है वो भी सप्लाई करता है इंजन को एयर, और जो सुपर चार्जर है वो भी सप्लाई करता है एयर, ठीक है। तो यहाँ supply engine cylinder with compressed air तो दोनों के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। बी क्या है, इंक्रीज द पावर आउटपुट। अब यहाँ बोल रहा है इंक्रीज द पावर आउटपुट। अब इंक्रीज द पावर आउटपुट का कंसेप्ट सुपर चार्जर में नहीं है, क्योंकि सुपर चार्जर कहाँ से, कहाँ से लेता है एनर्जी हमारा, वो हमारा इंजन से ही लेता है। सुपर चार्जर का जो कंसेप्ट है वो हमारा इंजन से ही पावर लेता है, ठीक है। तो वो हमारा पावर आउटपुट को इंक्रीज नहीं कर सकता है। लेकिन जो हमारा टर्बो चार्जर है वो क्या करता है, इंजन से पावर नहीं लेता है, तो उस केस में क्या होगा, वो हमारा पावर आउटपुट को इन्हेंस कर देगा, इंक्रीज कर देगा, क्योंकि वो वहाँ से पावर ले ही नहीं रहा, ठीक है। तो हमारा, तो हमारा पावर आउटपुट जो हमारा है वो दूसरा काम में लगेगा, लेकिन वो हमारा इंजन से पावर ले नहीं रहा है। तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर हो जाता है सी, कि supply engine cylinder with compressed air. Compressed air मतलब कि वो इंजन सिलेंडर को कंप्रेस्ड एयर सप्लाई भी करता है, plus increase the power output, क्योंकि वो इंजन से पावर नहीं लेता है तो उसका पावर आउटपुट बढ़ा हुआ रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही है, किसके, किसके लिए, टर्बो चार्जर के लिए, ठीक है। ऑप्शन ए किसके लिए सही है, ऑप्शन ए सही है सुपर चार्जर के लिए भी और टर्बो चार्जर के लिए, दोनों के लिए ऑप्शन ए सही है, ठीक है। लेकिन ऑप्शन सी सिर्फ सही है टर्बो चार्जर के लिए, ठीक है। तो टर्बो चार्जर का कंसेप्ट आपको अच्छे से तरीके से समझ में आ गया, प्लस सुपर चार्जर का कंसेप्ट भी समझ में आ गया होगा, प्रीवियसली इसे हमने डिस्कस कर चु-, कर लिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा है वो एनसीएल जूनियर ओवरमैन का क्वेश्चन है 2018 का, ठीक है।
इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस जिसके बारे में हमने पहले ही पढ़ लिया है, बोल रहा है किसमें फिट किया जाता है, ठीक है, तो वो डंपर या फिर टिपर में फिट किया जाता है, ठीक है, डंपर या फिर टिपर, ठीक है, डंपर और टिपर एक ही है, ठीक है, कोई खास अंतर नहीं है। और ये लो कैरिंग कैपेसिटीज़ होती है, टिपर की लो कैरिंग कैपेसिटीज़ है तो उसे हम लोग टिपर बोल देते हैं, इसे डंपर बोलते हैं, ठीक है। और खास कहीं माइंस में जाइएगा तो उसमें उस, उसमें डंपर और टिपर का आइडेंटिफिकेशन किस तरह से करते हैं वो लोग, कोल का अगर केस होता है तो कोल का केस में अगर वो क्या होता है कि डाला लगा हुआ होता है पीछे में, पीछे में से करके जो डंपर होता है उसमें तो पीछे में डाला मतलब ये देने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो डायरेक्टली डंप करेगा, ठीक है, वो डायरेक्टली डंप कर देगा, और तो उसको लोग टिपर बोलते हैं, ठीक है, उस इसको ये लोग टिपर बोलते हैं। और जिसमें कि पीछे में डाला लगा देते हैं उसको बहुत माइंस में जैसे कि यूज़ होता है हमारे यहाँ माइंस में, उसको लोग डंपर, उसको लोग डंपर बोलते हैं क्योंकि इसमें कोयला भरा हुआ होता है और ये मार्केट एरिया से होकर क्रशर की तरफ ये है ना जाता है। तो ऐसा कोई भी कंसेप्ट कोई खास ऐसा है नहीं। डंपर और टिपर सिंपली आप समझ सकते हैं कि टिपर लो कैरिंग व्हीकल्स है, ठीक है, और जो हमारा डंपर होता है वो हाई कैरिंग व्हीकल्स है। उसी तरह सेम है कि जो हमारा हॉल पैक बोलते हैं वो भी बहुत ज़्यादा हाई मतलब हाई कैरिंग कैपेसिटीज़ होते हैं, उसे हम लोग हॉल पैक भी बोल देते हैं, ठीक है। तो तीनों ही आप बोल सकते हैं, इसको डंपर ही बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस जो कि कॉलिजन से बचाता है, वो एडिशनल सेफ्टी फीचर है हमारा डंपर का, वो कि यूज, वो यूज़ किसमें होता है, ये एनसीएल का क्वेश्चन है, एज it is लिखा हुआ है, कोई इसमें चेंजेस नहीं है, तो डंपर और टिपर इसका आंसर है, 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्लियर हो गया हमारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है हमारा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है, AVA is used in, AVA मतलब एवीए ऑडियो विजुअल अलार्म, ठीक है, ऑडियो विजुअल विजुअल अलार्म, ठीक है, A L A R M R, ठीक है, तो ऑडियो विजुअल अलार्म, ठीक है, एवीए कहाँ कहाँ यूज होता है, ठीक है, तो ये व्हीकल में यूज होता है, यूज इन माइंस, चाहे वो अंडरग्राउंड हो चाहे ओपन कास्ट हो। अंडरग्राउंड में क्या है कि हमारा एसडीएल का पीछे भी यूज होता है एवीए, ठीक है, ऑडियो विजुअल अलार्म जब वो पीछे आने, पीछे की तरफ आना स्टार्ट होता है तो एसडीएल हो या फिर एलएचडी हो, ठीक है, दोनों में यूज होता है। नेक्स्ट हमारा जो डंपर होता है, डंपर भी पीछे जब आता है तो उसमें भी बैक सायरन होता है, टू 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 करना, करना, करना वो शुरू कर देता है। तो ये हमारा DUMPERS में भी यूज होता है, प्लस जो हमारा सॉवेल है सॉवेल में भी यूज होता है। तो सिंपली हम बोल सकते हैं व्हीकल यूज्ड इन माइंस, ठीक है। तो ऑडियो विजुअल अलार्म जो होता है हमारा, वो हमारा व्हीकल यूज्ड इन माइंस बोलते थे, चाहे वो अंडरग्राउंड हो चाहे वो ओपन कास्ट हो, ठीक है, चाहे वो डंपर हो चाहे वो सॉवेल हो, ठीक।
अब हम जान लेते हैं कि इस क्वेश्चन में गलती कहाँ पे है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपको दिख रहा होगा कि जो दोनों ही आंसर हैं, ठीक है, जो दोनों ही आंसर हमारा यहाँ पे है ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है, ऑप्शन ए में और ऑप्शन बी में, ये दोनों ही हमारा सही है।
ठीक है, एनसीएल का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन गलत है। ठीक है, शायद इसमें बोनस मार्किंग हुआ होगा क्योंकि दोनों ही आंसर सही है, बेल्ट कन्वेयर भी सही है और व्हीकल यूज्ड इन माइंस भी सही है, तो दोनों ही इसमें सही है। ठीक है, क्योंकि regulation, according to the regulation number 97 sub regulation 5 में लिखा हुआ है कि बेल्ट कन्वेयर के uh, साथ भी हम एवीए का यूज करते हैं। ठीक है, उसमें साफ-साफ मेंशन कर दिया गया है कि बेल्ट कन्वेयर के फुल लेंथ के साथ audio visual pre start alarm लगाया जाएगा। ठीक है, which will warn person during starting of the belt conveyor. ठीक है, जो कि एक चेतावनी की तरह होगा और पर्सन्स के लिए जब भी हम बेल्ट कन्वेयर को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो इसमें दोनों ही आंसर सही है, तो आप इसमें एक काम करें, इसमें एक ऑप्शन ई लगा के, ठीक है, बोथ ए एंड बी कर दें। ठीक है, और ये आंसर आपका सही होगा। ठीक है, तो ये, ये वाला आंसर सही नहीं होगा, आपका आंसर इसमें सही हो जाएगा both A and B. Later on जब आपको पीडीएफ मिलेगी तो उसमें भी करेक्शन कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये एनसीएल का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन दिया गया है जानबूझ के इस फॉर्मेट में ताकि आपको समझ में आए। ये एनसीएल का हूबहू क्वेश्चन इसी तरह लिख दिया गया, उसके बाद इसमें करेक्शन आपको आ, कर दी गई है कि क्या क्या इसमें करेक्शन है, आप इसे अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लें। ठीक है, इस, इसका जो आंसर होगा वो बोथ ए एंड बी होगा, और इसका रेफरेंस क्या है, इसका रेफरेंस आपको मिल जाएगा रेगुलेशन 97 का सब रेगुलेशन 5 में। ठीक है, सी एम आर 2017 आप देखें उसमें, तो रेगुलेशन 97 का सब रेगुलेशन 5 में साफ-साफ उसमें लिखा गया है। ठीक है,
क्वेश्चन नंबर 14 है कि सेफ्टी फीचर इन डंपर। ठीक है, सेफ्टी फीचर इन डंपर, तो सेफ्टी फीचर क्या क्या है डंपर में? सेफ्टी फीचर डंपर में है हमारा रियर व्यू मिरर, ठीक है, पीछे की तरफ जो हम लोग देखते हैं वो वाला मिरर है। ठीक है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर, इसके बारे में आपको बता, बताया गया, ऑडियो विजुअल अलार्म ये भी है, तो तीनों ही हमारा सेफ्टी फीचर है डंपर का। ठीक है, extra extra safety safety feature भी आ, जो कुछ भी है वो भी आपको थोड़ा सा डिस्कस किया गया है, और, और बहुत सारे हैं, शायद 10-12 ही हैं, तो वो डीजे में सर्कुलर में सारे लिस्ट होंगे, तो वो कोशिश को कोशिश करूँगा वो आपको प्रोवाइड करवा दिया जाए। ठीक है, इससे आप लोग भी डीजे में सर्कुलर अगर थोड़ा थोड़ा पढ़, यहाँ पर पढ़ाने के बाद तो क्या होता है कि आपको समझ में सबको चीज़ें आने आना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप डीजे में सर्कुलर का पीडीएफ आता है, वो पीडीएफ हम आपको शेयर कर देंगे ग्रुप में। ठीक है, वो लगभग 1300 पेज का है, लेकिन अकॉर्डिंगली टॉपिक वाइज आप थोड़ा थोड़ा सा देख लेंगे तो अच्छा है। ठीक है, आप उतना उतना कुछ नहीं नहीं पूछा जाता डीजे में सर्कुलर से, लेकिन फिर भी कोई भी संभावनाओं को छोड़ना नहीं है। ठीक है, क्योंकि यही आपका सब्सिडरी एग्जाम आता है, आपका डेढ़ साल दो साल के बाद आएगा, उसमें भी कुछ कोताही रह गई अपने, अपने साइड से तो सही नहीं है, तो इसीलिए ऑल ऑल पॉसिबल चीज़ों को लेते हुए चलते हैं हम लोग। ठीक है, तो सेफ्टी फीचर इन डंपर जो है वो तो यहाँ आपको डिस्कस की कर, कर ही दी गई है, और कुछ एक्स्ट्रा अगर सेफ्टी फीचर्स अगर कुछ होगी तो वो वो आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी। ठीक है, तो एनसीएल जूनियर ओवरमैन का क्वेश्चन था 2018 का, तो सारे ही सेफ्टी फीचर हैं DUMPERS का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये क्लियर होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये भी एनसीएल माइनिंग सरदार का क्वेश्चन है 2018 का। तो it is not a braking system of dumper, ठीक है, कौन सा इसमें ब्रेकिंग सिस्टम नहीं है डंपर है, तो रिटार्डर तो ब्रेक है सिस्टम, ठीक है, ब्रेकिंग सिस्टम है रिटार्डर, पार्किंग ब्रेक भी ब्रेक है, सर्विस ब्रेक भी ब्रेक है, डंपिंग डंप ब्रेक भी ब्रेक है और इमरजेंसी ब्रेक भी ब्रेक है, ठीक है। तो स्टॉपर इसमें ब्रेक नहीं है। स्टॉपर क्या होता है, स्टॉपर का कुछ पार्ट भी नहीं है, ऐसा कुछ पता भी नहीं। स्टॉपर जनरली हम लोग कहाँ यूज़ कर लेते हैं, जो गाड़ी वगैरह होता है खड़ा रहता है तो ओट लगा देते हैं यहाँ, शायद उसको भी स्टॉपर बोलते हैं। ऐसे स्टॉपर, स्टॉपर कहाँ का यूज़ होता है, बोतल का, बोतल में जो कॉर्क लगा देते हैं उसको भी स्टॉपर बोलते हैं। तो ऐसा तो कुछ खास लिंकेज नहीं है इसका डंपर से, ठीक है। ऐसे तो स्टॉपर इसको भी बोलते हैं, कॉर्क, कॉर्क, कॉर्क बोतल में कॉर्क में लगा देते हैं तो उसको स्टॉपर बोलते हैं, या फिर जो डंपर का टायर होता है ओट लगा देते हैं हम लोग रोकने के लिए, तो उसको भी स्टॉपर बोलते हैं, ठीक है। तो कौन सा इसमें हमारा ब्रेकिंग सिस्टम नहीं है, स्टॉपर हमारा ब्रेकिंग सिस्टम नहीं है, ठीक है। तो एनसीएल माइनिंग सरदार 2018 का ये, ये हमारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है प्रोक्सिमिटी वार्निंग, देखिए एक, एक ही कंसेप्ट से दो क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, एनसीएल एमएस 2018 में दो क्वेश्चन पूछा गया है इसमें कि proximity warning device is fitted for, किस किस लिए फिट किया जाता है और कहाँ पे फिट किया जाता है। तो कहाँ वाला हमने देख लिया, टिपर और डंपर, और किस लिए फिट किया जाता है, इंप्रूविंग सेफ्टी के लिए, ठीक है। इंप्रूविंग इफिशियंसी का कोई, कोई काम नहीं है, उसका इफिशियंसी कोई बढ़ा नहीं सकता। इंप्रूविंग लोड फैक्टर, लोड में भी कोई काम नहीं। इंप्रूविंग कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन से भी कोई मतलब नहीं उसको, वो सेफ्टी को एनहेंस करता है ताकि कॉलिजन ना हो, ठीक है, ठीक है। तो इसके बारे में सब कुछ बता दी गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कंप्लीट होती है, सिक्सटीन के बाद सेवनटीन यहाँ है, ठीक है। सेवनटीन क्या है, ठीक है, सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं, सेवनटीन नंबर देख लेते हैं। हाँ, सेवनटीन क्या बोल रहा है, सेवनटीन बोल रहा है which of this safety feature provided in dumper is not correct. कौन सा सेफ्टी फीचर जो यहाँ डंपर में प्रोवाइडेड है वो सही नहीं है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको इसलिए दिए गए हैं ताकि दिए गए हैं ताकि आपको डीजीएमएस सर्कुलर पढ़ना ना पड़े। ऑल पॉसिबल क्वेश्चन का सेट हमने तैयार किया, जैसे कि आपको बताया, बताया गया। तो जितने भी सेफ्टी, सेफ्टी डिवाइसेस हैं जो कि आ सकते हैं एग्जाम में, उसे हमने ले लिया, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कुछ सेफ्टी फीचर बच जाते हैं तो वो जैसा कि बोला है उपलब्ध करवा दिया जाएगा आपको। तो डीजीएमएस सर्कुलर आपको ग्रुप में दे दिया जाएगा, ठीक है। आप उसके अकॉर्डिंगली आप उसमें भी जा सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो which of this safety feature provided in dumper, इसमें से कौन कौन सा सेफ्टी फीचर डंपर में प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो मैकेनिकल स्टीयरिंग लॉक, ठीक है, इसके बारे में तो हमारी स्कीप लेन की वीडियोस भी थी, वीडियो भी शॉर्ट, शॉर्ट वीडियो थी Enlightening Lives के चैनल पे, ठीक है। तो मैकेनिकल स्टीयरिंग लॉक क्या होता है कि डंपर जब भी ब्रेक डाउन हो जाता है, ठीक है, डंपर जब हमारा ब्रेक डाउन हो जाता है तो वो क्या होता है कि वो उस, उसका जो स्टीयरिंग होता है वो लॉक हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमारा डंपर है तो जो उसका स्टीयरिंग है ये लॉक हो जाता है, ठीक है। डंपर हमारा अगर ब्रेक डाउन हो जाता है तो स्टीयरिंग लॉक हो जाता है। अब इस केस में क्या होगा, अब इस केस में क्या होगा कि गाड़ी हमारा सिर्फ आगे की तरफ जाएगा, आगे की तरफ जाएगा या पीछे की तरफ आएगा, ठीक है, आगे की तरफ जाएगा या फिर पीछे की तरफ आएगा। तो हमारा हॉल रोड अगर ऐसा है, ठीक है, हॉल रोड हमारा अगर ऐसा है, हॉल रोड अगर ऐसा है, ठीक है, तब अब समझिए कि इस तरह का कंडीशन में क्या होगा। इस तरह कंडीशन में यहाँ पर मान लीजिए कि डंपर ब्रेकडाउन हो गया। अब क्या होगा इस कंडीशन में? इस कंडीशन में अब गाड़ी सीधा जा सकता है आगे की तरफ या पीछे की तरफ। तो हम क्या करते हैं कि स्केप लेन का एक कंसेप्ट होता है, तो उसे हम इस तरह करके कर्व में सीधा रास्ता बनाते हैं, इस तरह करके। इसका सीधा कहाँ हो गया, इसका सीधा ऐसे करके यहाँ पर कर्व में हो गया, ठीक है। तो कर्व में एक छोटा सा रास्ता बना देते हैं। अब क्या होगा कि ये हमारा रास्ता को ब्लॉक कर सकता है, जो हमारा हॉल रोड है उसे ये ब्लॉक कर सकता है। तो इससे अब इसका जो स्टीयरिंग होगा वो ब्लॉक हो चुका है क्योंकि ये ब्रेक डाउन है। तो ब्रेक डाउन हो गया तो इसका स्टीयरिंग ब्लॉक हो गया। तो इससे हम क्या करेंगे कि अगर ठेल ठाल के या फिर किसी भी तरीके से अगर ये जा सकता है, ठीक है, थोड़ा सा भी स्टार्ट हो सकता है, तो इसे हम धीरे से ले आके इस इस रास्ता जो होता है स्केप लेन जिसे हम बोलते हैं, यहाँ पर लाके खड़ा कर देंगे। तो ये वाला फ्री हो जाएगा, चाहे पीछे पीछे ले आएंगे, ठीक है, पीछे इसको मूव करवा के ले जाएंगे, चाहे हम आगे ले जाएंगे, ताकि ये जो हमारा रोडवे है, जो हॉल रोड का रोडवे है हमारा, ये हमारा फ्री हो सके, ठीक है, यहाँ पर हमारा ब्लॉकेज ना रहे, ताकि अदर अदर व्हीकल्स को आने जाने में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो मैकेनिकल स्टीयरिंग लॉक लगाया जाता है डंपर में, अगर वो ब्रेक डाउन हो जाता है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आ जाती है उसमें, ठीक है, तो उस, उसका क्या होता है, उसका स्टीयरिंग जो होता है वो लॉक हो जाता है। तो उस कंडीशन में वो आगे की डायरेक्शन में सिर्फ स्ट्रेट डायरेक्शन में जा सकता है, तो आगे या पीछे। तो हम स्केप लेन बोलते हैं। ये जो छोटा सा रास्ता हम लोग बना के जो हम रखते हैं, ये जो रास्ता जो हमने यहाँ पर बनाया था और जो यहाँ पर बनाया था, इसे क्या बोलते हैं, escape lane, E S C A P escape L A N E escape lane, ठीक है। Enlightening Lives के चैनल में शॉर्ट वीडियोस में जाइएगा, वहाँ पर अच्छी तरीके से इसका शॉर्ट शॉर्ट वीडियो है, एक एक मिनट का शायद वीडियो है, तो वो आपको अच्छी तरीके से दर्शाया गया है वहाँ पर, वो आप देखिएगा, आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो मैकेनिकल स्टीयरिंग लॉक जो हो जाता है उसका कंसेप्ट हमने सामने समझ लिया, ठीक है, और वो कहाँ पे यूज़ हो सकता है उसका, इसका भी हमने देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट सेफ्टी सेफ्टी फीचर क्या है डंपर की, ब्लाइंड स्पॉट मिरर, ठीक है। ब्लाइंड स्पॉट मिरर क्या होता है, ये जो हमारा डंपर है, तो डंपर में यहाँ पर है साइड मिरर लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर साइड मिरर लगा हुआ है, तो हम साइड मिरर से पीछे का देख सकते हैं, ठीक है। इसका आगे भी एक मिरर मिरर लगा हुआ रहता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मिरर लगा हुआ था। इसका क्या होता है कि नीचे का जब हम ऑपरेटर यहाँ पर बैठेगा तो जस्ट नीचे क्या हो रहा है इसका वो देख नहीं पाएगा, तो लेकिन यहाँ पर ब्लाइंड स्पॉट मिरर यहाँ पर लगा हुआ था, तो उसमें वो नीचे का चीज़ देख सकता है कि नीचे जो इसका इंजन का नीचे या फिर जस्ट नीचे इसका क्या हो रहा है वो चीज़ वो देख सकता है। कोई अगर एक्सीडेंट हो गया, टक्कर हो गया, क्या हुआ वहाँ, तो वो चीज़ वहाँ पे देख सकता है। या फिर वो जब वो रेलवे लाइन वगैरह में फंसा उसा होता है तो उस समय भी मतलब कि वो ब्लाइंड वो ब्लाइंड एरिया होता है, वो देख नहीं सकता, तो उसके लिए ब्लाइंड स्पॉट मिरर प्रोवाइड करवाया जाता है उसको, ताकि वो उस सब एरियाज को भी अच्छी तरीके से देख सके। ठीक है, तो ब्लाइंड स्पॉट मिरर हो गया आपका, और मैकेनिकल स्टीयरिंग लॉक हो गया। नेक्स्ट हो गया रियर व्यू मिरर, ठीक है, ये हमारा रियर, रियर व्यू मिरर हो गया। प्रोक्सिमिटी सेंसिंग डिवाइस लगाया जाता है, ठीक है, जो कि कॉलिजन से बचाता है। नेक्स्ट क्या है, maximum speed of vehicle to be restricted to twenty kilometre per hour, ये रॉन्ग है, तो क्या बोला था, not correct, कौन सा करेक्ट नहीं है, तो इसका मैक्सिमम स्पीड कितना होता है, थर्टी किलोमीटर पर आवर होता है। ठीक है, तो ऑप्शन ही गलत है। ठीक है, तो हमने डंपर के सेफ्टी फीचर के बारे में देख लिया और जो रॉन्ग था उसे भी आइडेंटिफाई कर लिया है। ठीक है, नेक्स्ट डब्ल्यू सी एल है, माइनिंग सरदार का क्वेश्चन है। इसमें क्या है, इसमें है कि parking brake is related with, ठीक है, पार्किंग ब्रेक किसके साथ रिलेट करता है, तो वो हमारा डंपर के साथ रिलेट करता है। ठीक है, ना हमारा ड्रिल में पार्किंग ब्रेक होता है, ना शॉवल में पार्किंग ब्रेक होता है, ना सरफेस माइनर में पार्किंग ब्रेक होता है। पार्किंग ब्रेक किसमें होता है, पार्किंग ब्रेक हमारा होता है डंपर में। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, ये भी जो क्वेश्चन है ये आपका एफएमसी का क्वेश्चन है। ठीक है, एफएमसी का क्वेश्चन है, लेकिन देखिए का, काफ़ी ईजी है। ठीक है, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, ये आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ये आपको बताई बताई गई है आराम से, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ये आपको वर्किंग में बताई गई है। ठीक है, इसमें क्या है कि all corner and bends, bend का स्पेलिंग गलती है, बी ई एन डी एस होगा। ठीक है, all corner and bends in an open cast mine shall be made, shall be made in such a way, ठीक है, यहाँ रिपीट कर दिया गया है, shall be made in such a way that the operators of the vehicle have a clear view of distance of not less than. ठीक है, जो थोड़ा देर पहले ही बताया गया कि जो कर्व रहेगा, ठीक है, बैंड जो है तो उसमें जो ऑपरेटर को जो क्लियर व्यू दिखना चाहिए वो कितना है, तो three times the braking distance, ठीक है, लेस देन लिख दिया यहाँ पर, तो थ्री हो जाएगा, यहाँ पर जो गैप है वहाँ थ्री हो जाएगा, ऑप्शन किसमें है, डी में है। ठीक है, तो थ्री हो जाएगा ये। और braking distance the largest H E M working at forty kilometre per hour, ठीक है, अभी जस्ट बताया गया था फोर्टी किलोमीटर पर आवर। तो जो uh, हमारी जो होती है कर्व में वो 40 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से आता रहेगा डंपर, और उसका जो ब्रेक मारेगा तो 20, 20 मीटर में अगर रुकता है तो three times the braking distance that is 60 metre. ठीक है, 60 मीटर उसका हो गया ब्रेकिंग डिस्टेंस। तो वहीं पर यहाँ पर बोल रहा है कि vehicles have a clear view of distance of not less than three times of braking distance, तीन गुना ब्रेकिंग डिस्टेंस के उसका उसे अच्छी तरीके से दिखना चाहिए। ठीक है, अगर वो नहीं दिखता है तो वो ये हम प्रोविजन यूज हम करते हैं। ठीक है, स्पीड कितना रहता है उस समय, जो हमारा डंपर है उसका स्पीड रहता है फोर्टी किलोमीटर पर आवर। तो ये एफएमसी का क्वेश्चन है। ठीक है, इस जो, जो भी हायर लेवल का क्वेश्चन है वहाँ पर आपको रेफरेंस दिया हुआ नहीं जाता। ठीक है, क्योंकि ये तैयारी हम करते हैं ओवरमैन का करते हैं, तो एफएमसी का क्वेश्चन देख के आदमी का मन में आएगा कि क्या पढ़ा रहे हैं सर, हायर लेवल का चीज़ वगैरह पढ़ाते रहे। लेकिन जो, जो चीज़ डिजायरेबल है, ठीक है, जो जो चीज़ डिजायरेबल है, जो कि रिलायबल है, जो कि आ सकता है आपका exam of point of view से लिया जाता है उसको कि जो एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। ऐसा कोई बात नहीं कि ये कोई ये क्वेश्चन आपको दिया नहीं जा सकता। ये तो आपका ओवरमैन का क्वेश्चन है, ये एफएमसी में आ गया तो एफएमसी वालों के लिए प्लस पॉइंट है, आपके लिए तो नहीं है, तो ये आपका क्वेश्चन आ सकता है। तो ऐसा कभी नहीं सोचना कि ये सब क्वेश्चन तो एफएमसी का है तो हमें हमें क्यों पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ओवरमैन का ही लेवल का है, एफएमसी में आ गया तो उसके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। एफएमसी क्या होता है sir? First class manager certificate, ठीक है। एसएमसी और एफएमसी हो गया first class manager certificate, SMC हो गया सेकंड क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट, ठीक है। SMC second class manager certificate, FMC first class manager certificate, ठीक है। तो हम अब सॉवेल के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेंगे, ठीक है। दस मिनट पंद्रह मिनट देख लेते हैं, उसके बाद मंडे है कल, कल हम एक्स्ट्रा क्लास के तौर पर कल हम सॉवेल को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो हमारा सॉवेल का क्लास है। सॉवेल, सॉवेल क्या होता है? सॉवेल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। सॉवेल हमारा एक कटिंग मशीन है, ठीक है, कटिंग मशीन या एक्सकावेटिंग मशीन ऐसे हम बोल लेते हैं, ठीक है। तो इसके टीथ है यहाँ पे। ये किस तरह का सॉवेल है? ये हमारा बैकहो सॉवेल है, ठीक है। और इसके बारे में कुछ जानकारी अगर लेना चाहते हैं एडवांस में तो इसका भी वीडियो बना हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन के थ्रू लिया हुआ था, हाइड्रोलिक डीपर सॉवेल का, हाइड्रोलिक बैकहो सॉवेल और रोप सॉवेल में लगभग बारह तेरह मिनट का है वीडियोज़ है Enlightening Lives पे, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और इसके बारे में यहाँ तो हम बताएंगे, अच्छी अच्छी तरीके से बताएंगे। तो सॉवेल के तीन टाइप्स होते हैं, ठीक है। एक हाइड्रोलिक डीपर सॉवेल हो गया, ठीक है, एक हमारा हो जाता है हाइड्रोलिक बैकहो सॉवेल, और एक हो जाता है रोप सॉवेल। रोप में, रोप सॉवेल में किसी भी तरह का कोई भी हाइड्रोलिक यूज़ नहीं होता, ठीक है, इसलिए वहाँ पर सिंपली रोप का यूज़ होता है, इसलिए उसे रोप सॉवेल बोला गया है। रोप सॉवेल को हम डीपर सॉवेल भी बोलते हैं, ठीक है। और डीपर सॉवेल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका जो बकेट जो इसका है, इसका बकेट आप देख रहे हैं कि मशीन की तरफ है, ठीक है, इक्विपमेंट की तरफ है, घुमा हुआ है। और उन सब का बकेट कैसा होता है? उन सब का बकेट, उन सब का bucket away from the equipment होता है, ठीक है, ऐसा होता है बकेट उन सब का, उन सब का बकेट ऐसा होता है, ठीक है, इस नेचर की बकेट होता है उसका। इसका आप देख रहे हैं कि इसका, इसका बकेट कैसा है, इस, इस साइड घुमा हुआ है, ठीक है। तो ये इक्विपमेंट की तरफ बकेट है और उसका जो बकेट होता है वो अवे फ्रॉम the equipment होता है, इस डायरेक्शन में जाता है उसका बकेट, ठीक है। तो सबका ही अलग अलग काम है। तो इस तरह का बकेट जिसका भी रहता है उसको हम लोग बोलते हैं डीपर सॉवेल बोलते हैं, ठीक है, चाहे वो रोप हो चाहे वो हाइड्रोलिक हो, तो उसे हम लोग डीपर सॉवेल बोलते हैं। और इस जिसका बकेट का डायरेक्शन इक्विपमेंट की तरफ हो उसे हम लोग बैकहो सॉवेल बोलते हैं, ठीक है, हाइड्रोलिक बैकहो सॉवेल। तो इस अनुसार से हमने इसका नेम का क्लासिफिकेशन इसी तरह से बकेट के ऊपर इसका क्लासिफिकेशन प्लस हाइड्रोलिक के ऊपर क्लासिफिकेशन इसका, ठीक है। पार्ट्स का नाम थोड़ा सा हम देखते हैं यहाँ पे, ठीक है, अच्छी तरीके से तो दिख रही है लेकिन यहाँ पर मज़ा नहीं आएगा, ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं। हम्म, यहाँ पर इसका हम पार्ट्स अच्छी तरीके से देखेंगे, ठीक है, ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्या है, क्रॉलर, क्रॉलर माउंटेड है, ठीक है, crawler, C R I W A L E R, ठीक है, क्रॉलर, क्रॉलर माउंटेड मशीन है। और क्या क्या पार्ट्स है इसमें, इसमें पार्ट्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पर रोलर लगा हुआ है, ठीक है, इसे हम रोलर बोलते हैं, R O double L E R roller, ठीक है। रोलर कितने हैं, ऊपर में दो रोलर है, ठीक है, ऊपर में दो रोलर है, नीचे में कितने रोलर है, नीचे में रोलर है आपके नाइन रोलर है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, नौ रोलर है, ठीक है, नीचे में रोलर नौ है और ऊपर में दो है। तो जाहिर सी बात है नौ इसलिए दिया गया ताकि ये बेस है, ठीक है, ये, ये हमारा फाउंडेशन होता है, ये अच्छी अच्छी तरीके से क्रॉलर, क्रॉलर चेन को सपोर्ट देगा ताकि वो अच्छी तरीके से चल सके, ठीक है। और ऊपर में हमारा दो, दो दिया हुआ क्योंकि यहाँ पर सिंपली इसका काम है इसको, इसको मूवमेंट देना, ठीक है, तो यहाँ पर इसका ज़रूरत नहीं था, तो दो ठो, दो ठो से काम यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। तो रोलर ऊपर में दो है, नीचे में नाइन है, ठीक है। उसके बाद क्या है, क्या लगा हुआ है इसमें, इसमें है हमारा ट्रैक मोटर होता है, ठीक है। कौन सा मोटर, कौन सा हमारा ट्रैक मोटर है, ये हमारा ट्रैक मोटर है, ठीक है, ट्रैवल ट्रैक मोटर बोलते हैं इसे, ठीक है, travel track motor. Track motor किस तरह से होता है, ये हमारा हाइड्रोलिक मोटर होता है। हाइड्रोलिक के बारे में पूरा जानेंगे मंडे को, ठीक है, कल मंडे है, कल हम अच्छी तरीके से हाइड्रोलिक मोटर का पूरा कंसेप्ट समझ लेंगे, क्या होता है हाइड्रोलिक मोटर, किस तरीके से काम करता है, ठीक है। तो यहाँ हाइड्रोलिक मोटर होता है, ट्रैवल ट्रैक मोटर होता है, यहाँ पर हाइड्रोलिक मोटर और प्लस इस साइड का भी जो साइड होता है वहाँ भी एक हाइड्रोलिक मोटर होता है, ठीक है। तो दो हाइड्रोलिक मोटर हो गया। तो ये, ये जो पूरा, पूरा जो क्रॉलर, क्रॉलर माउंटेड में है, इसमें दो हाइड्रोलिक मोटर होते हैं, एक यहाँ पे, एक इस साइड, ये वाला चेन में, ठीक है। दोनों ही क्रॉलर ट्रैक है, एक ट्रैक यहाँ है, एक ट्रैक यहाँ है, ठीक है, दो ट्रैक है और दो ट्रैक में दो मोटर है, हाइड्रोलिक मोटर है यहाँ पे। और यहाँ भी नॉट हो रोलर है, इस साइड भी नॉट हो रोलर होगा, ऊपर में दो रोलर यहाँ है, उस साइड भी दो गो रोलर होगा, ठीक है। और क्या होता है, और यहाँ देखिए स्प्रोकेट आपको दिख रहा है, ठीक है, ये जो चेन, चेन जैसा जो दिख रहा है, जिस तरह की बाइक में चेन होता है, ये आपको स्प्रोकेट यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। इसी तरह का स्प्रोकेट कहाँ पे रहेगा, यहाँ भी रहेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मोटर नहीं रहता, ठीक है, यहाँ पर जो हमारा हाइड्रोलिक मोटर नहीं रहता है। हाइड्रोलिक मोटर कहाँ रहता है, हाइड्रोलिक मोटर हमारा यहाँ रहता है, इस स्प्रोकेट में हाइड्रोलिक मोटर है, ये स्प्रोकेट में हाइड्रोलिक मोटर नहीं है। तो इसीलिए इस एंड को क्या बोल देते हैं हम, इस एंड को हम बोल देते हैं आइडलर, ठीक है, क्या बोलते हैं, idler, I D L E R, ठीक है, थोड़ा सा लाइट हो गया इसको, I D L E R, idler बोलते हैं इसे, ठीक है। और इसे, ये, इस, इसे हम क्या बोलते हैं, ये हमारा ड्राइविंग एंड है, ये हमारा ड्रिवन एंड है, ठीक है। ड्राइव कौन करता है, ये वाला यहाँ पर मोटर लगा हुआ है, तो जाहिर सा बात है कि ड्राइव यही करेगा, ये वाला हमारा ड्राइविंग नेचर करेगा, ये आइडलर हमारा ड्रिवन नेचर करेगा, क्योंकि यहाँ पर मोटर नहीं है, ठीक है। तो हमने जान लिया कि स्प्रोकेट के बारे में जान लिया कि यहाँ पर भी स्प्रोकेट रहेगा, यहाँ भी स्प्रोकेट है, ये वाला ड्राइविंग नेचर का है क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोलिक मोटर लगा हुआ रहता है, ये हमारा ड्राइविंग नेचर का नहीं है क्योंकि हाइड्रोलिक मोटर लगा हुआ यहाँ पर नहीं है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइडलर बोलते हैं, I D L E R idler. ऊपर में दो रोलर हो गए हमारे, नीचे में नाइन रोलर हैं, ठीक है। ये प्लेट होता है, चेन प्लेट होता है, ठीक है, इसे हम लोग रोलर चेन बोलते हैं।
सेम इस सिमिलर इसी तरह का फंक्शन इस वाले ट्रैक में भी होगा, पीछे वाले साइड के ट्रैक में भी होगा, ठीक है। तो नेमिंग आपको समझ में आ गया कौन कौन क्या क्या है, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा या फिर आपको याद भी होगा, कॉपी में लिख भी लिख भी लिए होंगे, ठीक है। पीडीएफ तो आपको आपके पास अवेलेबल है ही, ठीक है, तो उससे आप थोड़ा सा मिला के देख लीजिएगा। तो नेमिंग हमने इसके बारे में जान लिया कि क्या क्या पार्ट्स होते हैं इसके, ठीक है, ठीक है। तो इसका अभी हम लोग जस्ट पार्ट्स ही जान रहे हैं। उसके बाद क्या होता है इसमें, उसके बाद यहाँ आपको दिख रहा होगा ये आप, ये ये होता है, इसको बोलते हैं हम लोग टर्न टेबल, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं turn table, T U R N turn, T A B L E table, turn table. Turn table क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये इसके अलोंग 360 डिग्री घूम जाता है, ठीक है। कितना घूमता है, 360 डिग्री घूम सकता है, 360 डिग्री टर्न टेबल के अलोंग ये मूव कर सकता है, ठीक है। यहाँ भी क्या होता है, एक हाइड्रोलिक मोटर होता है, ठीक है। यहाँ भी एक हाइड्रोलिक मोटर होता है। हाइड्रोलिक मोटर का पूरा कंसेप्ट हम कल समझेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ भी एक हाइड्रोलिक मोटर रहता है, ठीक है, जिसके कारण से ये 360 डिग्री टर्न कर पाता है, ठीक है। नेक्स्ट, <clears throat> मोटर के बारे में बार बार जिक्र कर रहे हैं, मोटर होता है, मोटर होता है, ठीक है। तो हाइड्रोलिक मोटर होता है यहाँ पे, कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का काम यहाँ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो है कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का काम नहीं है, कहीं यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कहीं पर कुछ नहीं, यहाँ पर हाइड्रोलिक आता है, हाइड्रोलिक फ्लूइड आएगा, प्रेशर में आएगा, जो कि हाइड्रोलिक मोटर को रन करता है, ठीक है। तो मन में जिज्ञासा बहुत होती है कि सर डीजल वाला मोटर तो देखे हैं, इलेक्ट्रिक मोटर देखे, लेकिन हाइड्रोलिक मोटर का कंसेप्ट क्या है, ठीक है। तो ये ये समझ में नहीं आती है, तो ये आज हम समझाएंगे भी नहीं, कल हम समझाएंगे। थोड़ा सा और पार्ट्स को हम देख लेते हैं इसका, ठीक है। ऊपर में देखते हैं कुछ, ये देखिए, ठीक है। आज हम आज हम बेसिक बेसिक जानकारी लेंगे, ठीक है। आज हम बेसिक बेसिक जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। जैसा कि आपको बोला गया था, दो मोटर होते हैं, ठीक है। एक मोटर देखिए यहाँ पे है, एक मोटर यहाँ है। दोनों दोनों किस नेचर का है, दोनों हाइड्रोलिक नेचर का मोटर है, ठीक है। दोनों ही मोटर हाइड्रोलिक नेचर के हैं, ठीक है। आज सिर्फ क्रॉलर माउंटेड के बारे में बात की जाएगी, ठीक है। हमने टायर माउंटेड के बारे में बात कर ली है, ठीक है। अब ये क्या है, ठीक है, ये है हमारा पंप, ठीक है। रेसिप्रोकेटिंग नेचर का पंप है ये। किस नेचर का है, रेसिप्रोकेटिंग नेचर का, रेसिप्रोकेटिंग नेचर का पंप है, ठीक है। तो आप जनरली जाम आ, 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 नाम जानिए कि वो पंप है, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल पंप तो आप देखे होंगे, जो कुआं में लगा के पानी आप खींचते हैं, ठीक है, तो उसे भी पंप हम बोलते हैं। पंप का काम क्या होता है, पंप का काम होता है सक्शन और डिस्चार्जिंग, ठीक है। डिस्चार्ज करना और सक करना, सक कर लिया पानी, उसके बाद डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है। सक सक्शन, ठीक है, उसके बाद क्या किया, डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है। पंप का मेन काम यही है कि सक किया एक जगह से, डिस्चार्ज कर दिया। तो यहाँ पंप लगा हुआ है, इसका मतलब कहीं से तो सक्शन कर रहा होगा ये, तो इसमें क्या होना चाहिए और, ठीक है। पंप लगा हुआ है तो इसमें दो चीज़ होना चाहिए, पंप को चलाने के लिए भी कोई होना चाहिए, ठीक है। पंप जैसे कि आप मोटर यूज़ आप पंप आप यूज़ आप करते हैं, कुआं में लेके जाते हैं, तो उसके साथ क्या रहता है, साथ में मोटर भी कनेक्टेड रहता है, ठीक है। यहाँ पर मोटर रहता है, ये हमारा मोटर हो गया, ये वाला पंप हो जाता था, ठीक है। ये पंप, ये मोटर हो गया, ठीक है। तो पंप और मोटर साथ में, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ पर यहाँ पर तो सिर्फ मोटर, हम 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 आपको बता रहे हैं सिर्फ पंप है, ठीक है। तो ये पावर कहाँ से लेगा, पावर तो इसको चाहिए, कोई तो घुमाएगा तब ना सक्शन होगा, सक्शन होगा तब फिर पानी खींचेगा, ठीक है, तो इसके लिए क्या होता है, यहाँ पर हम लोग फोर स्ट्रोक डीजल इंजन का यूज़ हम लोग करते हैं। जैसे कि आपको पहले ही फर्स्ट क्लास में बताया था कि कोई भी मशीन है उसमें इंजन चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ भी इंजन रहेगा आपका, ठीक है, यहाँ पर इंजन है आपका, यहाँ पर इंजन है, ठीक है। ये आपका क्या है, ये इंजन है, ये आपका इंजन है। इंजन क्या करता है, ये आपका फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है। तो आपका इसमें क्या क्या खपत है, यहाँ पर डीजल का खपत है, ठीक है। पहला खपत आपको पता चल गया कि यहाँ पर डीजल का खपत है, क्योंकि यहाँ पर फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है। डीजल इंजन क्या कर रहा है, वो इंजन क्या कर रहा है कि इस पंप को मूव करवाता है, ठीक है। इससे एक तो कनेक्टेड रहेगा, शाफ्ट कनेक्टेड है या फिर कपलिंग कुछ रहेगा, या जो जो यहाँ पर कनेक्टेड रहेगा, जो इसका जो शाफ्ट है उसको घुमाएगा, ठीक है। तभी ये जब घुमाएगा, इसको पंप का शाफ्ट को घुमाएगा, तभी तब फिर क्या होगा कि मोशन होगा, सक्शन होगा, और सक्शन होगा तब फिर वो आ, कहीं से कोई भी फ्लूइड को वो सक करेगा और कहीं भी जाकर डिस्चार्ज करेगा। पंप का काम है सक्शन और डिस्चार्ज करना, ठीक है। तो पावर कहाँ से लिया, इंजन से पावर लिया। किस तरह का इंजन है, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, ठीक है। सोवेल आपका इलेक्ट्रिक इंजन भी होता है, लेकिन हम लोग यहाँ डीजल इंजन का बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका डीजल इंजन का बात हो रहा है, तो यहाँ डीजल इंजन है, यहाँ पे फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, वहाँ से ये पावर ले रहा है। कौन पावर ले रहा है, पंप पावर ले रहा है। तो पावर पंप लिया कहाँ से, इंजन से लिया, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन से पावर लिया और अपने और, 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 और अपना मैकेनिज्म को चालू किया, दैट इज सक्शन करने का काम चालू किया, ठीक है। तो हम यहाँ से समझ गए कि यहाँ फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, इस, इस मशीन में डीजल का खपत है, ठीक है। नेक्स्ट मेरा दिमाग में आया कि यहाँ तो पंप भी है, तो पंप है तो वो अच्छा खासा पंप है। यहाँ पर ये, ये वाला जो पंप है ये हमारा होता है रिसिप्रोकेटिंग पंप होता है, ठीक है, अच्छा पावर का पंप है, रिसिप्रोकेटिंग नेचर का पंप है, ठीक है। तो पंप है, तो पंप है तो यहाँ पर मतलब कि यहाँ कहीं ना कहीं टैंक होगा, ठीक है, यहाँ टैंक होगा। टैंक में क्या होगा, हाइड्रोलिक भरा हुआ होगा, ठीक है। तो अब आपको पता यहाँ से ये आपको चला कि कुछ देर पहले तो हमको यहाँ पर डीजल का खपत का पता चल रहा था, अब यहाँ आपको हाइड्रोलिक फ्लूइड भी चाहिए, ठीक है, हाइड्रोलिक ऑयल भी चाहिए, उसका टैंक रहेगा यहाँ। तो इसमें किसका किसका खपत हो गया, डीजल का खपत है और हाइड्रोलिक ऑयल का भी खपत है। यहाँ से सक्शन करेगा, ये पंप जो होता है यहाँ से सक करेगा, ठीक है, यहाँ से पंप जो है यहाँ से इसका सक्शन पाइप रहेगा, यहाँ से सक करेगा और फिर क्या करेगा, ये कंट्रोल वाल्व होता है, ठीक है, एक कंट्रोल वाल्व होता है जो कि हर जगह भेजना है, ठीक है, अलग अलग जगह भेजना है। अब एक सेकंड रुकिए, अब हम स्लाइड को थोड़ा सा चेंज करते हैं, ठीक है, स्लाइड को थोड़ा सा चेंज करते हैं ताकि प्रॉपर हमें दिखना शुरू हो जाए। हाँ ठीक है, ये वाले स्लाइड में हम आ गए हैं, यहाँ से हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमारा हाइड्रोलिक पंप है, मोटर जो भी है, तो क्या है कि अब हमारा डिफरेंट डिफरेंट काम कर रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट काम करने के लिए एक तो, तो हमारा पावर हमें मिली है इंजन से, ठीक है। इंजन क्या किया, पंप को चला दिया, पंप क्या किया, सक्शन लेके आ, हाइड्रोलिक फ्लूइड जो भी था हमारा उसमें प्रेशर बना दिया, ठीक है, प्रेशर बना दिया, प्रेशर को कहाँ कहाँ भेजना है, ठीक है, उसके लिए कोई तो कंट्रोल कंट्रोल करने वाला होना चाहिए, तो वो कंट्रोल वाल्व होता है, ठीक है। तो कंट्रोल वाल्व अगर मान लीजिए कि यहाँ पर कंट्रोल करना बकेट को, तो सारा ही प्रेशर आ जाएगा बकेट के पास, ठीक है। अगर हमें कंट्रोल करना है इसे आर्म को, तो आर्म के पास आ जाएगा, ठीक है। इसका नेमिंग थोड़ा सा कर देते हैं, ठीक है, इसका नेमिंग थोड़ा सा कर देते हैं। इसका नेमिंग ये है कि इसे हम बकेट बोलते हैं, ठीक है, बकेट को हम लोग डीपर भी बोलते हैं, टेक्निकल टर्म में डीपर भी बोलते हैं, इसलिए इसको क्या होता है, ये बकेट का स्टिक है तो इसे डीपर स्टिक भी बोलते हैं, ठीक है, डीपी डीपर स्टिक, ठीक है, इसे हम डीपर स्टिक बोलते हैं, डीएस कर देते हैं इसे, ठीक है, इसे हम डीएस कर देते हैं, डीपर स्टिक। ये हमारा बूम हो गया, ठीक है, इसे हम बूम बोलते हैं, ठीक है। तो मेन मेनली यहाँ पर आपका हो गया ये ये आपका डीपर हो गया, डी से डिनोट करते हैं, इसे बकेट भी बोलते हैं, बकेट लिखा हुआ है, डीपर डीपर भी बोलते हैं इसे, बकेट को डीपर भी बोलते हैं, और इसका जो आर्म भी बोलते हैं इसको हम, तो आर्म को क्या बोलते हैं, स्टिक बोल देते हैं। तो ये बकेट का स्टिक हो गया, that is deeper stick हो गया, डीपर का स्टिक, डीपर और बकेट एक ही है। और ये बूम हो गया, डीपर से कनेक्टेड, डीपर स्टिक से कनेक्टेड क्या है, बूम है कनेक्टेड, ठीक है। सब में आप देख रहे हैं कि यहाँ भी एक हाइड्रोलिक लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, हाइड्रोलिक रैम है यहाँ भी, यहाँ भी एक तो हाइड्रोलिक रैम है और यहाँ पे दो ठो हाइड्रोलिक रैम है, ठीक है। तो ऐसा ऐसा कुछ नहीं कि यहाँ पे दो ठो है, दो ठो आपका बकेट में भी दो ठो हो सकता है और दो ठो आपका आर्म में भी दो ठो हो सकता है, ठीक है। डीपर स्टिक में भी दो ठो आप लगा सकते हैं, अकॉर्डिंग टू आपको किस तरह का साइज आपको उठाना है, ठीक है। बड़ा बड़ा जो हाइड्रोलिक होता है, जो हाइड्रोलिक सॉवेल्स होते हैं, उसमें क्या होता है कि यहाँ भी दो ठो रहेगा बकेट में भी और यहाँ भी रहता है दो ठो, और दो ठो तो यहाँ है ही, ठीक है। तो वो आपका डिपेंडेबल है, या ऐसा यहाँ से देख के याद नहीं कर लेना है कि हाँ ये आर्म में जो हमारा बूम है उसमें दो ठो दिया हुआ सिलेंडर दिया हुआ हाइड्रोलिक सिलेंडर, और जो हमारा आर्म है उसमें एक ही वो सिलेंडर दिया हुआ है, और जो हमारा बकेट है उसमें भी एक ही तो दिया हुआ है, ठीक है। तो दोनों में दो दो हो सकते हैं, ठीक है। तो हमने नेमिंग इसका देख लिया है, ठीक है। और अब हम आते हैं कि हम कंट्रोल वाल्व पे थे, ठीक है, कंट्रोल वाल्व पे थे तो कंट्रोल वाल्व में क्या था कि हमने इंजन इंजन से पावर लिया, पंप लिया, पंप फिर क्या किया कि प्रेशर बनाया, हाइड्रोलिक प्रेशर, और हाइड्रोलिक प्रेशर के जरिए हमें काम करना है, तो कंट्रोल वाल्व कहाँ कहाँ भेजेगा, ठीक है। तो वो डिसीजन होता है कंट्रोल वाल्व के पास। हम लोग के पास एक ठो जब ऑपरेटर होता है, ऑपरेटर के पास यहाँ पर लीवर होता है, तो लीवर पुल करता है अगर वो बकेट का, तो बकेट के पास सारा ही प्रेशर चला जाता है, हाइड्रोलिक प्रेशर, ठीक है। सारा प्रेशर जब हाइड्रोलिक प्रेशर चला जाता है बकेट के पास, तो फिर बकेट क्या करता है, मूव करना शुरू कर देता है, इधर मूव करना, इधर मूव करना शुरू ये कर देगा। अगर अगर क्या होगा कि सारा प्रेशर अगर हमको चला जाता है डीपर स्टिक के पास, ठीक है, तो ये इस साइड मूव करेगा या ऊपर में उठाएगा चाहे फिर नीचे में लेके जाएगा, ठीक है, जिस डायरेक्शन में करना है। बूम के पास जाएगा तो बूम बूम भी मूव करना शुरू होगा, ठीक है। उसके बाद क्या क्या बचा यहाँ पर, उसके बाद आपका बच गया यहाँ पर कि अगर हमको मार्चिंग करना है तो मार्चिंग में सबसे ज़्यादा डीजल का मतलब कि प्रेशर हमें चाहिए, ठीक है। दो मोटर चलता है उस समय, एक मोटर तो आपका इस ट्रैक के लिए, एक मोटर आपका इस ट्रैक के लिए, तो उसमें बहुत ज़्यादा आरपीएम खर्चा होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो हमारा प्रेशर का जरूरत पड़ता है वो हमारा जरूरत पड़ता है ट्रैक में ही, ठीक है। तो हम ट्रैक में जो हमारा प्रेशर होता है वो बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो सारा ही हम क्या करते हैं, फ्लूइड अपना भेज देते हैं ट्रैवल ट्रैक मोटर के पास। यहाँ हाइड्रोलिक मोटर है, इस साइड भी और इस साइड भी, तो उसके पास चल भेज देते हैं, तो इसे मूव करना शुरू करता है। मूव किस तरह शुरू करता है कल हम जानेंगे, लेकिन थोड़ा सा हम इसे समझते हुए चलते हैं।
ठीक है, तो मूवमेंट के लिए भी हाइड्रोलिक ही जिम्मेवार होगा। तो तो फिर अगर मान लीजिए कि ट्रैवल ट्रैक मोटर अगर मूव कर रहा है तो उस समय सारा ही प्रेशर जो होता है वो ट्रैवल ट्रैक मोटर के पास है ट्रैकिंग का मूवमेंट के लिए। ठीक है, इस समय अगर हम थोड़ा सा भी मूवमेंट करवाएँगे, बकेट का मूव मूव हम करवा रहे हैं या फिर कुछ भी मूव हम करवा रहे हैं तो हमारा स्पीड स्लो हो जाएगा। ठीक है, या फिर ये स्पीड स्लो होगा या फिर ये वाला मूवमेंट स्लो होगा। ठीक है, क्योंकि हमारा प्रेशर बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ यूज हो रहा है हाइड्रोलिक मोटर्स। ठीक है, तो ये आप समझ गए होंगे कि प्रेशर हमारा बनता है कहाँ पे, प्रेशर हमारा बन रहा है पंप के द्वारा बनाया जा रहा है प्रेशर, और उसे पावर कहाँ से मिल रहा है, उसे फोर स्ट्रोक डीजल इंजन के द्वारा मिल रहा है पावर, और कंट्रोल वाल्व क्या कर रहा है, सिर्फ पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा है। ठीक है, प्रेशर को डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा है ताकि हर जगह वो पहुँचा सके और काम सॉवेल के जरिए काम हो सके। ठीक है, तो बेसिक प्रिंसिपल आप समझ गए होंगे कि हाँ किस किस तरीके से काम होता है हमारा। लोगों को समझ में आ गया होगा कि हाइड्रोलिक मोटर क्या होता है। ठीक है, और इससे हम लोग मूवमेंट करते हैं, और ये हमारा पंप होता है, पंप को पावर हमारा मिलता है इंजन से मिलता है, और कंट्रोल वाल्व सिर्फ कंट्रोल करता है कहाँ कहाँ प्रेशर भेजना है। ठीक है, तो इसे हम यहीं तक रहने देते हैं, और आपके पास पीडीएफ मौजूद होगी, उसको आप अच्छी तरीके से, अच्छी तरीके से देखिए। कल भी इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा हम करेंगे, ठीक है, क्योंकि नया नया कंसेप्ट है, कंसेप्ट नया है, तो इसके बारे में कल भी हम चर्चा करेंगे और अच्छे तरीके से चीज़ों को जानेंगे।